नमस्कार दोस्तों, आप लोगों का स्वागत है आपके अपने इस YouTube channel Lakshya Civil Seva Sansthan Delhi में। देखिए तो अभी जो हम लोग एनटीपीसी का सीरीज कर रहे हैं, देखिए इस चैनल पे आपको मिलता है जो सीटीटी के स्टूडेंट हैं उनके लिए सारा सिलेबस के अनुसार टॉपिक वाइज सभी मतलब मटेरियल वो भी लेक्चर के साथ एक्सप्लेनेशन के साथ मिल जाता है प्रीवियस ईयर। और एनटीपीसी में जो है आप लोग देख रहे हैं कि अभी आपका एनटीपीसी का सीरीज चल रहा है, तो एनटीपीसी में जो है आपका दो सेट हो चुका है। और तो एनटीपीसी का जो आपको जितना भी सेट मिल रहा है उसमें ये थर्ड सेट होगा। इससे पहले जो है दो सेट कंप्लीट हो चुका है और एनटीपीसी का आपको पर डे एक एक सेट मिलता रहेगा। तो आप लोग इस टेन मतलब इस मतलब भ्रम में न रहे कि सर कहाँ पे जाके रोक देंगे, ऐसी बातें नहीं है। आपको एनटीपीसी का कम से कम पचास से साठ सेट मिलेगा और ग्रुप डी का भी साठ सेट मिलेगा, पचास साठ सेट मिलेगा। इसमें जो आपको 2014 में जो 15 में जो फॉर्म भरा था, याद होगा आप लोगों को, जो उसमें जो एनटीपीसी का एग्ज़ाम हुआ है, तो 50 सेट तो लगभग उसी का हो जाएगा, क्योंकि मतलब एक महीना तक आपका एग्ज़ाम चला है, बीच में मान के लिए कुछ छुट्टियाँ भी हो, उसके बाद भी पर डे दो तीन शिफ्ट एग्ज़ाम हुआ था वो है। उसके पहले अगर वो कंप्लीट हो जाता है, आप लोग का डिमांड आएगा तो मैं उसे पीछे वाले भी देखूँगा, आगे वाले भी देखूँगा। जैसे मतलब एनटीपीसी मतलब रेलवे आरआरबी का जो भी एग्ज़ाम होता है सब आपको यहाँ मतलब अगर जैसे जेई का हो जाए या एएलपी का हो जाए, अगर वो सारा यहाँ मिल जाएगा आप लोगों को तो आप ये मतलब कलेक्शन हो जाएगा। क्योंकि देखिए क्वेश्चन जो एक दूसरे में आ, मिलता है लगभग मतलब कुछ सेम सिलेबस का क्वेश्चन आता है, तो आप लोगों को वो सारा सेट देखना चाहिए। और इसमें जो जब आप देखेंगे, देखिए प्रैक्टिस सेट मस्ट है, आप कितना भी पढ़ लीजिए, लेकिन जब तक आप प्रैक्टिस नहीं करते हैं या जब तक प्रीवियस ईयर नहीं देखते हैं तो आपको रियलिटी का पता नहीं चल पाता है कि लेवल रियल में कहाँ तक जाता है, किस लेवल तक उसका लेवल है। तो इसलिए मैं ये लेके आया हूँ। और आप लोगों से रिक्वेस्ट है कि अगर आप चैनल पर नए हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को दबा लें, जिससे जो भी मैं वीडियो बनाऊंगा उसका तुरंत नोटिफिकेशन आप लोग को मिल जाएगा। और वीडियो अच्छा लगे तो लाइक ज़रूर कर दीजिएगा। चलिए आप लोग का टाइम न गवाते हुए, ज़्यादा टाइम न बर्बाद करते हुए आज का वीडियो शुरू करते हैं। देखिए आपका फर्स्ट क्वेश्चन जो है, फर्स्ट क्वेश्चन कह रहा है यदि एक समबाहु त्रिभुज का क्षेत्रफल इतना है तो इसका परिमाप क्या है। देखिए एक समबाहु त्रिभुज दिया, समबाहु त्रिभुज जानते हैं कि जिस त्रिभुज की तीनों भुजा समान होती है उसको समबाहु त्रिभुज बोलते हैं। इसका कह रहा है कि क्षेत्रफल इतना, फॉर्मूला जानते हैं समबाहु त्रिभुज का क्षेत्रफल का फॉर्मूला क्या होता है, root three by four into भुजा स्क्वायर। चलिए भुजा को ए मान लेते हैं, ए स्क्वायर इतना दिया हुआ और ये कितना है चौबीस रूट थ्री है, ठीक। तो यहाँ पर हमको चाहिए क्या, ए चाहिए है कि नहीं। तो ए निकालने के लिए हम क्या करेंगे, यहाँ देखिए ए स्क्वायर है, ये क्या हो जाएगा चौबीस रूट थ्री और ये फोर उस साइड जाएगा तो यहाँ मल्टीप्लाई में हो जाएगा फोर और यहाँ बाय हो जाएगा रूट थ्री। तो देखिए रूट थ्री से रूट थ्री कट जाएगा और ए स्क्वायर है इधर तो ए स्क्वायर का वैल्यू ए हम करेंगे, फाइंड करना चाहेंगे तो यहाँ क्या हो जाएगा, चौबीस हो जाएगा इंटू फोर हो जाएगा, है कि नहीं। तो यहाँ पर आप देख रहे हैं कि जब इसको आप सोल्व करेंगे तो ये बारह दूना चौबीस है और ये चार है, तो अगर आप इसको सोल्व करेंगे तो आपको जो है six root two, oh sorry twelve root six आ जाएगा। त्रिभुज का आप, आपको जो है इसको जब आप सॉल्व करेंगे तो फोर रूट सिक्स भुजा आएगा, ठीक। फोर रूट सिक्स जब आपको भुजा आ जाएगा तो परिमाप कह रहा है, तो परिमाप क्या आता है, थ्री इंटू भुजा, मतलब तीन भुजा होता है, सभी समान होता है, तीन इंटू भुजा, तो जब तीन को आप फोर रूट सिक्स से मल्टीप्लाई करेंगे तो कितना हो जाएगा, चार तिया बारह रूट सिक्स हो जाएगा। तो आपका ये जो है बारह रूट सिक्स, तो आपका जो है ये डी ऑप्शन सही हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट देख लेते हैं, सेकेंड क्वेश्चन कह रहा है जीवन की मूलभूत इकाई क्या होती है। तो आप ये जो है सिक्स एट क्लास में ही पढ़े होंगे। जीवन की मूलभूत, देखिए हम लोग जो है बचपन में अच्छे से नहीं पढ़ते हैं, इसीलिए ये सीनियर क्लास में जा कर के जो है जब आप कंपटीशन की तैयारी करते हैं, ये जो ये जो है आप देख रहे हैं ये सिक्स सेवन एट में इसको इतना अच्छा से बताया गया है। अगर आपको विश्वास न हो तो आप सेवन एट का साइंस का बायोलॉजी का बुक देख लीजिए, इसमें जो है वहाँ कोशिका के बारे में, सेल के बारे में छोटी छोटी बातों से लेकर के बड़ी बड़ी बातें सभी कुछ के बारे में वहाँ बताया गया है। जीवन की मूलभूत इकाई कोशिका होती है, आपका ये ऑप्शन सही है। देखिए कोशिका के बारे में और एक बात समझ लीजिए, कोशिका को जो अध्ययन करते हैं, जिस शास्त्र के अध्ययन, जिस शास्त्र के अंतर्गत अध्ययन करते हैं, तो कोशिका के अध्ययन के विज्ञान को साइटोलॉजी कहा जाता है। क्या कहा जाता है, याद रखिएगा, C Y T O L O G Y, cytology कहा जाता है। तो चलिए नेक्स्ट देख लेते हैं। थ्री नंबर क्वेश्चन आपका कह रहा है कि यदि थ्री नंबर है, कह एच I D हाइड को जो है, एच I D को इतना लिखा जाता है तो वाइड को क्या लिखा जाएगा। देखिए एच I D E आप देखेंगे, एच I D E देखेंगे तो एच कितना होता है, आठ होता है, आई नाइन होता है, डी फोर होता है, ई फाइव होता है। देखिए अगर आप जैसे हमको याद है एकदम, कुछ भी आप पूछ लीजिए मैं एक सेकेंड में बता दूंगा कि एच का जो है जो उसका नंबर है क्या होता है। तो इस तरह से अगर आपको याद है तो बहुत अच्छी बात है। इसका एक ट्रिक होता है, जब ट्रिक आप देखेंगे तो आपको भी एकदम सिंपली याद हो जाएगा। जैसे कोई आपको पी पूछ दे, क्यू पूछ दे, टी पूछ दे, जेड पूछ दे, तो आपको सोचना नहीं पड़ेगा, एकदम आप बोल सकते हैं कि जेड का क्या नंबर होता है। तो इस तरह से जैसे एच एट होता है तो जैसे हम तुरंत लिख लिए, तो अगर आपको आता है तो बहुत अच्छी बात है, नहीं आता है तो आप मुझे कमेंट करें, मैं भी वो, वो भी लेके आऊँगा आप लोग के लिए। देखिए जब इस सभी को आप क्या करेंगे, मल्टीप्लाई करेंगे, मल्टीप्लाई करने के बाद तो इस सभी को एट नाइन फोर फाइव को जब मल्टीप्लाई करेंगे सभी को तो आ जाएगा यही यही चौदह सौ चालीस, मतलब फोर्टीन हंड्रेड फोर्टी आएगा, ठीक। मल्टीप्लाई करने के बाद तो देखिए वाइड यहाँ पर लिखा है डब्लू आई डी ई, तो वाइड कितना, वाई डब्लू कितना होता है ट्वेंटी थ्री होता है, आई कितना होता है नाइन होता है, डी कितना होता है फोर होता है और ई कितना होता है फाइव होता है। जब आप इस तीनों को मल्टीप्लाई कर, इस चारों को मल्टीप्लाई करेंगे तो इकतालीस सौ चालीस आ जाएगा। कितना होगा, इकतालीस सौ चालीस आ जाएगा। तो आपका जो है सी ऑप्शन सही हो जाएगा। चलिए फोर्थ नंबर क्वेश्चन देख लेते हैं। कह रहा है कि यदि कोई व्यक्ति किसी पंक्ति में दोनों ओर से चौदहवें स्थान है, देखिए एक पंक्ति है यहाँ, इस पे कुछ लोग बैठे हुए हैं, यहाँ यहाँ यहाँ, इस तरह से बहुत सारे लोग बैठे हुए हैं, ठीक। कह रहा है कि कोई व्यक्ति चौदहवें स्थान पंक्ति में दोनों ओर से, देखिए दोनों ओर से मतलब इधर से जो है भी, जैसे आप हैं, आप अपने बारे में सोचिए, आप यहाँ बैठे हुए हैं, ठीक, ये आपका मुंडी हो गया, ठीक, आप यहाँ बैठे हुए हैं, इधर से भी आपका जो है चौदह नंबर स्थान मतलब फोर्टीन्थ है, और आप इधर से भी आपको जो अगर कोई गिनता है तो आप इधर से भी फोर्टीन्थ स्थान पे हैं। तो कह रहा है कि तो पंक्ति में कुल कितने लोग हैं, इस पंक्ति में कितने लोग हैं। देखिए मैं एक फार्मूला को बताया मतलब हूँ पहले भी और यहाँ भी बता दे रहा हूँ कि जब टोटल हमको निकालना होता है तो एक सिंपल सा फार्मूला होता है, टोटल इक्वल टू होता है लेफ्ट में जितने लोग हैं सभी लेफ्ट प्लस राइट में जितने लोग हैं सभी आप माइनस वन कर देते हैं, यही आपका एक फार्मूला है। इस फार्मूला पर आप इसको जब पुट करेंगे तो आपको आपका आंसर निकल जाएगा। तो चलिए देख लेते हैं। देखिए कितना है, लेफ्ट में भी चौदह है, टोटल हमको निकालना है तो लेफ्ट में भी चौदह है प्लस राइट में भी चौदह है, माइनस क्या करते हैं लेफ्ट प्लस राइट तो कितना हो जाएगा ट्वेंटी एट माइनस वन हो जाएगा तो ट्वेंटी सेवन हो जाएगा। तो टोटल लोगों की संख्या कितना हो जाएगा ट्वेंटी सेवन हो जाएगा। तो आपका डी ऑप्शन क्या हो जाएगा, फोर का डी सही हो जाएगा। चलिए फाइव नंबर क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा न्यूनतम छिद्रयुक्त पो, पोरस होता है। मतलब ये जो यहाँ पर मिट्टी, रेतीली मिट्टी, चिकनी मिट्टी, गादर गाद भरी मिट्टी और खारी मिट्टी दिया हुआ है, इस मिट्टी के बारे में पूछा जा रहा है कि किसमें कम से कम न्यूनतम छिद्र होता है, छिद्रयुक्त कौन सा मिट्टी सबसे होता है। तो ये जो चिकनी मिट्टी आप देखे होंगे, अगर आप गांव घर से बिलोंग करते हैं तो आपको पता ही होगा चिकनी मिट्टी के बारे में। तो चिकनी मिट्टी क्या होता है, सबसे कम छिद्रयुक्त होता है। चलिए नेक्स्ट देख लेते हैं। और एक चीज़ और, चिकनी मिट्टी, जब मिट्टी की बात आई तो एक चीज़ और बताऊँ आपको, मिट्टी के अध्ययन को जो है मृदा विज्ञान या पेडोलॉजी कहा जाता है, pedology P E D O L O G Y कहा जाता है। देखिए एक चीज़ यहाँ पर, जैसे आपको मिट्टी के अध्ययन के बारे में जब पूछेगा तो मृदा विज्ञान नहीं देगा, क्योंकि जब आपको मृदा विज्ञान दे देगा तो एकदम आप समझ जाएंगे, क्योंकि मिट्टी को मृदा भी कहा जाता है, उसमें विज्ञान लगा है, लेकिन आपको पेडोलॉजी पूछेगा, पेडोलॉजी लॉजी दिया रहेगा, तो याद रखिएगा।
मृदा विज्ञान। चलिए सिक्स नंबर क्वेश्चन देख लेते हैं। सिक्स नंबर क्वेश्चन आपका कह रहा है कि एक दुकानदार 20 प्रतिशत और 10 प्रतिशत दो अनुक्रमिक छूट देता है। मतलब कोई दुकानदार है वो जो है 20 प्रतिशत का भी और 10 प्रतिशत का अनुक्रमिक छूट देता है। देखिए अनुक्रमिक छूट देना एक अलग बात है और छूट देना एक अलग बात होती है, तो इस चीज़ को, इस अंतर को समझे। अनुक्रमिक छूट देता है, ठीक है, और उस अपने उत्पाद के लिए एक सौ आठ रुपये पाता है और जो भी सामान है जिसमें वो बेचता है उस पर एक सौ आठ रुपये पाता है। इसका वास्तविक मूल्य ज्ञात करें। कह रहा है कि तो इसका वास्तविक मूल्य कितना हो जाएगा। तो देखिए एक सौ आठ रुपया क्या करता है वो पाता है, है कि नहीं। और पहले वो क्या करता है, मान के चलिए बीस प्रतिशत का छूट देता है, है कि नहीं। तो जो कोई भी वस्तु होगा वो सौ रुपया का होगा, बीस प्रतिशत का छूट दे रहा है मान के चलिए, तो उस पर उसका एट्टी दाम मतलब बीस उसमें क्या करेंगे, घटा देंगे। फिर दस रुपया का वो क्या करता है, छूट देता है, तो हंड्रेड हमको निकालना है, यहाँ पर जो है टेन परसेंट छूट देता है तो नाइन्टी हो जाएगा। जब आप इसको सोल्व करेंगे तो आपको जो है एक सौ पचास रुपया आंसर आ जाएगा। कितना होगा, एक सौ पचास रुपया आंसर आ जाएगा। तो उसका वास्तविक मूल्य क्या हो जाएगा, इसका वास्तविक मूल्य जो है एक सौ पचास रुपया आपका सी ऑप्शन सही हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट देख लेते हैं सेवन नंबर का क्वेश्चन क्या कह रहा है। देखिए सेवन नंबर ये एक रीजनिंग है, कह रहा है कि एक बुक सेल्फ के किसी हिस्से में तीस पुस्तकें विज्ञान, सामान्य ज्ञान, अंग्रेजी साहित्य और हिंदी उपन्यास से संबंधित है। प्रत्येक विज्ञान पुस्तक अंग्रेजी साहित्य के आगे रखी हुई है। देखिए क्या कहा जा रहा है कि प्रत्येक विज्ञान की पुस्तक जो है अंग्रेजी साहित्य के, विज्ञान की पुस्तक अंग्रेजी साहित्य के आगे रखा है। तो मान के चलिए यहाँ पर क्या है, अंग्रेजी है। अंग्रेजी के लिए हम सिर्फ अंग लिखते हैं क्योंकि यहाँ स्पेस कम है। अंग्रेजी विज्ञान के क्या है, प्रत्येक, देखिए यहाँ प्रत्येक विज्ञान पुस्तक के एक अंग्रेजी साहित्य के आगे है, तो यहाँ पर क्या लेंगे, विज्ञान लेंगे, है कि नहीं। ठीक, चलिए आगे देख लेते हैं। आगे रखिए प्रत्येक सामान्य ज्ञान, यहाँ सामान्य ज्ञान पुस्तक के आगे एक हिंदी उपन्यास है। सामान्य ज्ञान के आगे किसके आगे, सामान्य ज्ञान के आगे हिंदी पुस्तक है। तो चलिए यहाँ सामान्य ज्ञान लेते हैं, सामान्य ज्ञान ले लेते हैं। सामान्य ज्ञान के आगे हिंदी है, क्या है, सामान्य ज्ञान के आगे हिंदी है उपन्यास। तथा कोई भी सामान्य ज्ञान पुस्तक विज्ञान पुस्तक के आगे नहीं है। मतलब देखिए यहाँ विज्ञान है तो यहाँ क्या होगा, ये सामान्य ज्ञान नहीं होगा, मतलब यहाँ ही सामान्य ज्ञान होगा, है कि नहीं। अंग्रेजी और हिंदी पुस्तकें कभी भी एक दूसरे के अगल बगल नहीं है। तो देखिए यहाँ पर अंग्रेजी है, अंग्रेजी है तो हिंदी अगल बगल नहीं, तो मतलब हिंदी यहाँ भी नहीं होगा, यहाँ भी नहीं हो पाएगा हिंदी, है कि नहीं। यदि बाईं तरफ विज्ञान की पुस्तक है, देखिए बाईं तरफ लेफ्ट साइड विज्ञान की पुस्तक हो तो दाईं ओर की पुस्तकों का सही क्रम बताए। तो दाईं ओर क्या होगा, तो दाईं ओर आप जान रहे हैं हिंदी होगा तो इस तरह से हो जाएगा। देखिए विज्ञान होगा, अंग्रेजी होगा, अंग्रेजी साहित्य, उसके बाद सामान्य ज्ञान हो जाएगा और फिर हिंदी हो जाएगा। तो चलिए देख लेते हैं विज्ञान, अंग्रेजी, सामान्य ज्ञान और हिंदी। तो आपका जो है ए ऑप्शन सही हो जाएगा, सेवन का ए ऑप्शन सही हो जाएगा। चलिए एट नंबर क्वेश्चन देख लेते हैं। एट नंबर क्वेश्चन क्या कर रहा है? एट नंबर क्वेश्चन जो देखिए करा है कि 2015 में मिस यूनिवर्स खिताब किसने जीती थी? तो देखिए ये जो है प्रत्येक ईयर जो है मिस यूनिवर्स और मिस वर्ल्ड का खिताब दिया जाता है, तो जैसे मिस इंडिया का भी दिया जाता है। तो आप लोग जो है यहाँ पर इस क्वेश्चन को इसीलिए मैं आप लोगों को जो इस बात पे जोर दे रहा हूँ कि आप प्रैक्टिस सेट बनाएं, आप प्रीवियस ईयर क्वेश्चन देखें, और अगर आप मान के चलिए नहीं बना सकते हैं तो यहाँ आप अगर एक घंटा में सौ क्वेश्चन सोल्व कर लेते हैं तो आपको क्या है, मैं मतलब जो भी क्वेश्चन है उसका एक्सप्लेनेशन भी करता हूँ यहाँ मैथ रीजनिंग सारा कुछ का। और मान के चलिए एक घंटा में आप एक सौ क्वेश्चन देख लेते हैं तो आप क्या करते हैं, आपका टाइम भी क्या हो रहा है, सेव हो रहा है। अगर आप देख भी लेते हैं कम से कम, और तो आपको क्या हो जा रहा है कि रिवीजन हो जा रहा है, आपको लेवल पता चल रहा है। तो देखिए अगर आप ये क्वेश्चन देखें तो आप अभी ही क्या करिए, जा करके एक बार अपना बुक उल्टाइए, उसमें जो करेंट अफेयर्स है, जो भी मिस यूनिवर्स या मिस इंडिया हो उससे संबंधित जो भी क्वेश्चन हो आप उसको एक बार रिपीट कर लीजिए, क्योंकि ये तो 2015 की बात है, आपको जो पूछेगा 2019 या 20 का पूछेगा, क्योंकि 20 में आपका एग्जाम होना है तो 19 का पूछेगा। तो देखिए लेकिन 2015 में कौन थी, तो 2015 में जो आपको पिया उर्तजबैक थी। कौन थी? पिया उर्तजबैक थी, जीती थी। चलिए नाइन नंबर को, चाणक्य का एक अन्य नाम क्या था? तो चाणक्य का देखिए बहुत सारा नाम था, विष्णुगुप्त था चाणक्य का नाम, कौटिल्य भी था। तो चाणक्य का यहाँ पर विष्णुगुप्त, चलिए बी जो है ये सही है, चाणक्य का विष्णुगुप्त भी नाम था, चाणक्य का कौटिल्य भी नाम था। तो यहाँ पर जो है चाणक्य विष्णुगुप्त दिया हुआ था, बी ऑप्शन सही होगा। चाणक्य जो है चंद्रगुप्त मौर्य का प्रधानमंत्री था, ये आपको पता होगा। और चंद्रगुप्त मौर्य जो है चाणक्य के मदद से ही वो मौर्य वंश की स्थापना की थी और घनानंद को हरा करके। घनानंद जो है एक बहुत निर्दयी और निर्दयी शासक था, शक्तिशाली था लेकिन निर्दयी था। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। टेन नंबर क्वेश्चन कह रहा है कि हल करें। देखिए यहाँ एक क्वेश्चन है टेन और ये बहुत सिंपल सा क्वेश्चन है, इसको हल करना है। देखिए three root one hundred twenty one है, तो देखिए वन हंड्रेड ट्वेंटी वन को एक सौ इक्कीस जो है थ्री एक सौ इक्कीस कितना होता है, ग्यारह होता है, ग्यारह का स्क्वायर एक सौ इक्कीस, तो अगर रूट को हटाएंगे तो यहाँ पर ग्यारह हो जाएगा, माइनस तीन सौ इकसठ है कि नहीं, तो तीन सौ इकसठ जो है आप उन्नीस का स्क्वायर ये हो जाएगा और बट्टे में दिया हुआ है, देखिए पाँच सौ उनतीस, पाँच सौ उनतीस तेईस का स्क्वायर पाँच सौ उनतीस होता है और यहाँ पर है plus two root thirty six तो टू और थर्टी सिक्स जो है छः का रूट होता है तो टू इंटू कितना हो जाएगा, छः हो जाएगा तो छः दूने बारह। तो आप इसको जब सोल्व करेंगे इतना क्या हो जाएगा, तैंतीस हो जाएगा, ये तैंतीस माइनस उन्नीस हो जाएगा और ये बट्टा कितना हो जाएगा, तेईस प्लस बारह तो तेईस प्लस बारह कितना होगा, पैंतीस हो जाएगा। जब आप इसको सोल्व करेंगे तो कितना हो जाएगा, चौदह बट्टा पैंतीस हो जाएगा, चौदह बट्टा पैंतीस हो जाएगा। देखिए सात दूनी चौदह और सात पंचे पैंतीस, तो दो बट्टा पाँच हो जाएगा। क्या हो जाएगा, दो बट्टा पाँच। तो देखिए ये दो बट्टे पाँच जो आपका ये डी ऑप्शन सही है, दो बट्टे पाँच। चलिए इलेवन नंबर क्वेश्चन देख लेते हैं। इलेवन नंबर क्वेश्चन आपका क्या कर रहा है, करा कि ब्रह्म समाज के संस्थापक कौन है। देखिए एक मैंने ट्रिक बनाया है का, जो भी इस कोई अगर किसी भी संस्था के संस्थापक है उनका बहुत ही अच्छा ट्रिक है। अगर आपको वो भी चाहिए, अगर आपको देखिए सबसे पहले आपको पता है तो बहुत अच्छी बात है, नहीं पता है तो आप मुझे कमेंट करें, मैं इसका ट्रिक भी आप लोगों के लिए लेकर आऊँगा। देखिए ब्रह्म समाज का जो राजा ब्रह्म, एक जो ट्रिक है उस ट्रिक का अंग है राजा ब्रह्म, मतलब राजा जिसका नाम, मतलब राजा ब्रह्म, राजा राम मोहन राय क्या किए थे, ब्रह्म समाज का स्थापना किए थे, राजा राम मोहन राय, राजा ब्रह्म। ठीक, और या एक बात और भी जान लीजिए, राजा राम मोहन राय जो ब्रह्म समाज की स्थापना किए थे वो अठारह सौ अट्ठाईस ईस्वी में किए थे। कब किए थे, अठारह सौ अट्ठाईस ईस्वी में किए थे, याद रखिएगा, भूलिएगा नहीं। राजा राम मोहन राय जो है अठारह सौ पंद्रह ईस्वी में आत्मीय सभा की स्थापना की थी। राजा राम मोहन के द्वारा ही आत्मीय सभा की स्थापना की गई थी। कब की गई थी, तो अठारह सौ पंद्रह ईस्वी में आत्मीय सभा और अठारह सौ अट्ठाईस ईस्वी में राजा राम मोहन राय के द्वारा ही ब्रह्म समाज की स्थापना की गई थी। प्रार्थना समाज की स्थापना किन के द्वारा की गई थी, चलिए कमेंट करके बताइए। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। कह रहा है कि निम्नलिखित समीकरण को सही बनाने के लिए किन दो चिन्हों को आपस में बदल दिया जाना चाहिए। देखिए यहाँ पर जो ये चिन्ह दिया हुआ जैसे थ्री प्लस टू है इंटू सिक्स है माइनस फाइव है माइनस फोर है डिवाइडेड बाई फाइव है, तो जब आप इसको सोल्व करेंगे तो आपको टेन नहीं आएगा। तो इसमें क्या करना है आपको, यहाँ पर किसी दो मतलब चिन्ह को, जो दो चिन्ह है उसको क्या करना पड़ेगा, बदलना पड़ेगा, मतलब एक दूसरे से इंटरचेंज करना पड़ेगा। जैसे यहाँ है प्लस को माइनस गुना में चेंज करेंगे या प्लस को माइनस में, यह दिया हुआ। तो आपको जो है इसको बनाने से ज़्यादा बेटर है कि आप क्या करें, जैसे डी ऑप्शन में इस टाइप के क्वेश्चन में लास्ट से शुरू करता हूँ, तो आप क्या करें, जैसे प्लस को डिवीजन में है तो आप यहाँ जो क्या करें, यहाँ प्लस के पास डिवीजन कर दें और जहाँ डिवीजन वहाँ पर प्लस करके सोल्व करें। जैसे अगर ए ऑप्शन जब लेंगे तो जहाँ प्लस है वहाँ गुना करें और गुना के पास प्लस करें। तो चलिए यहाँ पर जो मैं डी ऑप्शन से शुरू करता हूँ तो देखिए थ्री डिवाइडेड बाई टू है इंटू सिक्स है, माइनस फोर है प्लस फाइव है। तो जब आप इसको सोल्व करेंगे तो आपका डी ऑप्शन ही सबसे सटीक बैठेगा, डी ऑप्शन ही सही। देखिए यहाँ जगह की कमी है, मतलब यहाँ पर जो है उतना अच्छा सेटअप नहीं है कि मैं आपको इसको सॉल्व करके बताऊँ, लेकिन मैं बता रहा हूँ कि ये ऑप्शन सही है अगर आप इसको जो है, लेकिन ये इसमें याद रखिए इस टाइप के क्वेश्चन में मैं पिछले सेट में भी या दूसरे मैथ का भी जब कोई भी चीज़ बनाता हूँ, कोई भी चीज़ पढ़ाता हूँ तो मैं लास्ट ही, जैसे देखिए आप एक होता है मैट्रिक्स रीजनिंग में, जब मैट्रिक्स का क्वेश्चन आता है तो मैं इसी तरह से बता दूँ कि आप उल्टा ही मिलाएँ। देखिए इसमें कोई लॉजिक है नहीं, ये होता है कि मान के चलिए ए और बी ऑप्शन आपका मान के चलिए नहीं भी दिया, डी आपको किसी किसी में, लेकिन चारों चेक करना हो जाता है तो वो करना ही पड़ेगा। चलिए थर्टीन नंबर देख लेते हैं। थर्टीन नंबर क्वेश्चन कह रहा है कि निम्नलिखित नदियों में से कौन सी नदी पश्चिमी घाट से निकलती है। देखिए पश्चिमी घाट के बारे में पूछा जा रहा है, तो ऐसे जो गुजरात से तमिलनाडु तक केरला होते हुए ऐसे है, तो इस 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 साइड के घाट को पश्चिमी घाट बोलते हैं। इस साइड का जो घाट है ये जो पूर्वी घाट है, तो पश्चिमी घाट के बारे में पूछा जा रहा है, तो कौन सी नदी पश्चिमी घाट से निकलती है? तो पश्चिमी घाट से जो है निकलती है वो कृष्णा नदी है। कौन सी है? कृष्णा नदी। पश्चिमी घाट से कृष्णा नदी निकलती है, याद रखिएगा, इसको भूलिएगा नहीं। और ये जो है कृष्णा नदी महाबलेश्वर के समीप जो है पश्चिमी घाट में एक पहाड़ है, वहाँ से निकलती है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है फोर्टीन नंबर क्वेश्चन कि एक 90 मीटर, देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है कि फोर्टीन, एक नब्बे मीटर लंबी लंबी ट्रेन, कोई नब्बे मीटर की लंबी एक ट्रेन है, ठीक, इसका नब्बे मीटर है, और इसके बारे में कह रहा है कि पंद्रह मीटर पर सेकेंड की चाल से चल रही, चाल से पंद्रह सेकेंड में एक पुल को पार करती है। स्पीड इतना दिया हुआ है, टाइम पंद्रह सेकेंड दिया हुआ है, एक पुल को पार कर जाती है। पुल को क्या करती है? पुल को पार कर जाती है। पुल की लंबाई पता करें, मान के चलिए ट्रेन की लंबाई 90 मीटर है, पुल की लंबाई है एक्स मीटर है। इस ट्रेन कब पार करेगी, मतलब जब ट्रेन यहाँ आ जाएगी तो ये मतलब टोटल डिस्टेंस कितना हो जाएगा, पुल का डिस्टेंस और प्लस ट्रेन का डिस्टेंस, ये टोटल डिस्टेंस हो जाएगा। तो टोटल डिस्टेंस कितना हो जाएगा, 90 प्लस एक्स हो जाएगा, है कि नहीं, 90 प्लस एक्स हो जाएगा। स्पीड कितना है, स्पीड है 15 मीटर पर सेकेंड और समय हो 15 सेकेंड है, है कि नहीं। तो आप जब इसको सोल्व करेंगे, देखिए यहाँ करना क्या है आपको, आप देखें आपको पता होगा कि क्या होता है, डिस्टेंस इक्वल टू होता है स्पीड इंटू टाइम, है कि नहीं। आपको यहाँ पर टाइम दिया हुआ है तो क्या हो जाएगा, टाइम मान के चलिए टाइम इक्वल टू क्या हो जाएगा, डिस्टेंस बाय स्पीड हो जाएगा। तो डिस्टेंस कितना है, 90 प्लस एक्स बाय स्पीड पंद्रह इक्वल टू फिफ्टीन। जब आप इसको सॉल्व करेंगे तो आपको एक्स का वैल्यू जो आ जाएगा वो 135 मीटर आ जाएगा, और वही 135 मीटर आएगा, और वही एक्स क्या होगा आपका, वही एक्स जो है आपका पुल का लंबाई हो जाएगा। तो पुल का लंबाई 135 मीटर हो जाएगा। चलिए जिस तरह से मैं बताया उस तरह से आप सोल्व करके देखिए। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं, 15 नंबर क्वेश्चन, सुभाष चंद्र बोस के पिता कौन थे? देखिए बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है। आप देखिए सुभाष चंद्र बोस को तो आप लोग याद ही करते हैं, लेकिन अब उनके पिता को भी याद कीजिए और जितने भी फ्रीडम फाइटर्स लोग हैं उनके भी पिता को याद कीजिए, क्योंकि अगर सुभाष चंद्र बोस के बारे में पूछा जा सकता है तो किन्हीं के बारे में भी पूछा जा सकता है। तो सुभाष चंद्र बोस के पिता का नाम जो है जानकी नाथ बोस था। क्या था? जानकी नाथ बोस था। इसका बी ऑप्शन आपका सही है, जानकी नाथ बोस था। और सुभाष चंद्र बोस के बारे में एक और तथ्य जान लीजिए, सुभाष चंद्र बोस का जन्म जो है उड़ीसा के कटक में हुआ था। कहाँ हुआ था? उड़ीसा के कटक में हुआ था। 1943 ईस्वी में क्या किए थे इन्होंने? आज़ाद हिंद सरकार का गठन सिंगापुर में किए थे। कहाँ किए थे? आज़ाद हिंद फौज का फौज का संगठन सिंगापुर में। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। 16 नंबर क्वेश्चन का रहा है कि एक आदमी चार किलोमीटर प्रति घंटा की गति से तीन घंटा चलता है। ठीक है, चार किलोमीटर प्रति घंटा की गति से तीन घंटा चलता है, ठीक, और समान दूरी पर वापस 16 किलोमीटर प्रति घंटा की गति से दौड़ कर आता है। दौड़ने में उसके द्वारा लिया गया समय ज्ञात कीजिए। देखिए जब यहाँ देखेंगे चार किलोमीटर प्रति घंटा की गति से तीन घंटा चलता है तो टोटल डिस्टेंस इतना हो जाएगा, है कि नहीं? उधर से जो जब लौटता है तो 16 किलोमीटर प्रति घंटा की गति से लौटता है, दौड़ करके लौटता है, और दौड़ने में उसके द्वारा लिया गया समय कितना हो जाएगा? टी हो जाएगा, है कि नहीं? क्योंकि देखिए डिस्टेंस तो उतना ही ट्रेवल करेगा तो डिस्टेंस तो उतना ही होगा, है कि नहीं? तो यहाँ पर क्या टी कितना हो जाएगा? चार गुने तीन बट्टा सोलह, चार चौक सोलह हो जाएगा तो तीन बट्टा चार घंटा हो जाएगा। तीन बट्टा चार घंटा को मिनट में अगर चेंज करेंगे तो कितना मिनट हो जाएगा? सिक्सटी हो जाएगा। तो पंद्रह चौका साठ, पंद्रह तिया पैंतालीस मिनट, कितना? पैंतालीस मिनट आपका हो जाएगा आंसर। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं, सिक्सटीन। चलिए सेवेंटीन नंबर देख लेते हैं। सिक्सटीन का आपका पैंतालीस मिनट है, मतलब ये आंसर सही है। सेवेंटीन नंबर देख लेते हैं। देखिए सेवेंटीन नंबर कह रहा है कि निम्नलिखित में से मुक्केबाजी के लिए द्रोणाचार्य पुरस्कार किसने प्राप्त किया? देखिए द्रोणाचार्य पुरस्कार जो भी मतलब खेल और खिलाड़ी से संबंधित जो भी पुरस्कार होता है उसको भी आप गौर से देखिए, एक बार जाके अभी आप रिपीट कीजिए जो भी चीज़ें हैं, क्योंकि देखिए ये तो पुराना है, आपको नया भी पूछा जाएगा। द्रोणाचार्य पुरस्कार पूछा जाता है हमेशा, बहुत सारे पुरस्कार के बारे में पूछा जाता है। तो चलिए सेवेंटीन नंबर क्वेश्चन, द्रोणाचार्य पुरस्कार जो है गुरुचरण सिंह को मिला था। उस समय में किस किन को मिला था? गुरुचरण, द्रोणाचार्य मुक्केबाजी के लिए द्रोणाचार्य पुरस्कार गुरुचरण सिंह ने प्राप्त किया था मुक्केबाजी के लिए गुरुचरण सिंह। देखिए गुरुचरण सिंह ये भी पूछा जा सकता है किससे संबंधित है, तो मुक्केबाजी से संबंधित है। इनको जो द्रोणाचार्य पुरस्कार प्राप्त हुआ है गुरुचरण सिंह को।
और यह पुरस्कार इनको जो है 2014-15 के लिए मिला था। किस कब के लिए मिला था? 2014-15 के लिए मिला था। द्रोणाचार्य पुरस्कार की शुरुआत द्रोणाचार्य पुरस्कार 1950 ईस्वी से खेल प्रशिक्षण के क्षेत्र में दिया है। द्रोणाचार्य पुरस्कार मुख्यतः कोच के लिए दिया जाता है और मतलब जो खेल किसी भी खिलाड़ी को प्रशिक्षित करते हैं उनके लिए, मतलब प्रशिक्षित कौन करेंगे, जो कोच होंगे उन्हीं के लिए। और ये उन्नीस सौ पचासी ईस्वी से उन्नीस सौ पचासी ईस्वी से इसकी शुरुआत की गई है, है कि नहीं? याद रखिएगा, इसको भूलिएगा नहीं। इसमें जो है द्रोणाचार्य पुरस्कार के अंदर कितना रुपया दिया जाता है ये मुझे कमेंट करके आप बताइए। चलिए नेक्स्ट नंबर क्वेश्चन देख लेते हैं। एट्टीन नंबर क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन सा एक उत्कृष्ट धातु है? उत्कृष्ट धातु नोबेल धातु के बारे में पूछ रहा है। तो देखिए यहाँ पर चांदी, चांदी जो आपका क्या है उत्कृष्ट धातु है, चांदी उत्कृष्ट धातु है, नोबेल धातु है। और गोल्ड, प्लेटिनम, सिल्वर और मरकरी जो होता है ये उत्कृष्ट धातुएँ हैं, याद रखिएगा इसको। सबसे भारी धातु आपको पता होगा, सबसे भारी धातु कौन सा है? ऑस्मियम है। क्या कौन है सबसे भारी धातु? ऑस्मियम है। चलिए नेक्स्ट नंबर क्वेश्चन देख लेते हैं। ट्वेंटी नंबर क्वेश्चन निम्नलिखित, सॉरी नाइनटीन नंबर क्वेश्चन, नाइनटीन का रहा है कि निम्नलिखित में से किसने 2015 में सर्वश्रेष्ठ एनिमेटेड फीचर फिल्म के लिए ऑस्कर पुरस्कार जीता है? देखिए ऑस्कर के बारे में भी पूछा जा रहा है, तो आप लोग ऑस्कर को भी ना छोड़ें, ऑस्कर को भी आप अच्छे से देखें, अच्छे से करें उसके बारे में भी। देखिए ऑस्कर जो है बिग हीरो को मिला था, किसको मिला था? बिग हीरो। निम्नलिखित में से 2015 में सर्वश्रेष्ठ एनिमेटेड फीचर फिल्म के लिए ऑस्कर पुरस्कार जीता उन्होंने? बी ऑप्शन आपका सही, बिग हीरो। चलिए नेक्स्ट देख लेते हैं ट्वेंटी नंबर क्वेश्चन। ट्वेंटी क्या कह रहा है आपका? कह रहा है कि एक निश्चित कूट भाषा में पी ओ आर टी को, कोई निश्चित कूट भाषा है उसमें जो है पी ओ आर टी को जो है इतना लिखा जाता है, म्यूजिक को इतना लिखा जाता है, कंप्यूटर को किस प्रकार लिखा जाएगा। देखिए इसमें बहुत सारे रूल होते हैं, मतलब आप सब उस तरह से इसको बना सकते हैं, लेकिन आप जब इसमें गौर से देखेंगे, देखिए पी ओ आर टी है, I M U C E है और कंप्यूटर यहाँ पर देखिए सी ओ एम है तो सी है यहाँ पर, सी ओ है यहाँ पर, एम है यहाँ पर, तो इस जो, जो कंप्यूटर में जितने भी अल्फ़ाबेट है वो इसी में अवस्थित है। तो इसका मतलब है कि ये जो कोड है इसी से ले, ले लेंगे तो ये क्वेश्चन बन जाएगा। तो जब आपको इसको लेंगे देखिए तो आपका जो है ट्वेंटी का देखिए लास्ट का चलिए तीन मिला दे, देखिए टी ई आर है तो टी मिलाएंगे तो टी कितना है वन है, तो देखिए यहाँ पर वन है, टी ई, ई कितना है यहाँ पर देखिए इसमें जो है लास्ट में ई है, यहाँ पर एट है, देखिए एट यहाँ पर मिल रहा है, और टी ई आर देखिए आर कितना है यहाँ पर नाइन है, सेकेंड में है तो यहाँ पर देखिए नाइन है, है कि नहीं, तो ये मिल रहा है। चलिए ट्वेंटी वन नंबर देख लेते हैं। कह रहा है कि प्रसिद्ध यात्री जहाज टाइटेनिक किस देश का था? तो देखिए आप टाइटेनिक फिल्म भी देखे होंगे, हॉलीवुड में एक मूवी बनी है, बहुत अच्छी मूवी है, आप जाकर उसे देख सकते हैं। इस लॉकडाउन में थोड़ा इंजॉय भी हो जाना चाहिए, बहुत अच्छी मूवी है। और उसमें जो हीरोइन है उसको भी आप देखेंगे तो लगेगा कि नहीं, मतलब बॉलीवुड में कोई ऐसा नहीं है। चलिए खैर उस पर मुझे बातें नहीं करनी है।
<laughs> चलिए नेक्स्ट देख लेते हैं। देखिए ट्वेंटी वन नंबर क्वेश्चन ये प्रसिद्ध यात्री जहाज़ टाइटेनिक जो है ये ग्रेट ब्रिटेन का था। किसका था? ग्रेट ब्रिटेन का था। प्रसिद्ध यात्री जहाज़ टाइटेनिक ये जो है वो विश्व का सबसे बड़ा जहाज़ था और इसके बारे में ऐसा जो बनाए थे वो अनुमान किए थे कि ये कभी पानी में डूब नहीं सकता है, लेकिन ये जो है दुर्घटनाग्रस्त हो गया और ये पानी में डूब गया। ये पूछा जाता है बहुत बार। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। यदि एक संख्या के दो बट्टा तीन का एक बट्टा चार एक है तो वह संख्या ज्ञात करें। कुछ नहीं, हम संख्या को एक सपोज कर लेंगे, एक्स का दो बट्टा तीन कह रहा है तो एक्स का दो बट्टा तीन हो जाएगा, उसका एक बट्टा चार जो है कह रहा है एक सौ है, तो हमको एक्स का वैल्यू चाहिए, तो एक्स का वैल्यू कितना हो जाएगा? देखिए ये जो है दो से ये कट जाएगा, दो दूनी चार, तो एक्स कितना हो जाएगा, तीन दूना छः हो जाएगा, तो एक सौ और गुने छः कितना हो जाएगा, छः सौ आपका हो जाएगा, है कि नहीं? तो चलिए आपका जो है छः हंड्रेड मतलब सिक्स हंड्रेड मतलब बी ऑप्शन आपका सही है। ट्वेंटी टू का जो है बी ऑप्शन आपका सही है सिक्स हंड्रेड। चलिए ट्वेंटी थ्री नंबर क्वेश्चन देखते हैं। कह रहा है कि मेरियाना ट्रेंच, मेरियाना गर्त के बारे में मैंने बहुत बार आपको बताया, Geography में भी मैं बता चुका हूँ, और Geography में बहुत अच्छी तरीके से बहुत चीज़ों के बारे में, जैसे इंडिया के बारे में भी जो भी चीज़ें हैं, इंडिया का परिचय हो गया, जलवायु हो गया, उसके बाद आपका मतलब अंत अंतरिक्ष के बारे में भी हो गया, तो बहुत चीज़ों के बारे में वहाँ पर बताया गया है। आप चाह उसके बाद जो है विश्व भूगोल के बारे में भी बहुत कुछ है, जैसे आपका जो सात महादेश हैं उसके बारे में भी, और जो मतलब सागर हैं उसके महासागर है उसके बारे में बताया गया है। तो ये जो है एक महासागर में ही है, मेरियाना गर्त है। ये जो है मेरियाना गर्त जो आपका हिंद मेरियाना गर्त, मेरियाना गर्त जो आपका प्रशांत महासागर में, कहाँ? प्रशांत महासागर में फिलीपींस के नज़दीक जो है मेरियाना गर्त है फरला। और ये जो मेरियाना गर्त जी है विश्व का सबसे बड़ा गर्त है, मतलब सबसे गहरा भाग है। तो इसको याद रखिएगा। पहले जो अगर आपको Geography में कुछ प्रॉब्लम है तो आप प्ले लिस्ट में जाके Geography का लेक्चर देख सकते हो, उसमें बहुत अच्छी तरीके से बताया गया है। चलिए नेक्स्ट देख लेते हैं ट्वेंटी थ्री नंबर क्वेश्चन। देखिए, और मेरियाना गर्त के बारे में एक तथ्य जान लीजिए। मेरियाना गर्त की जो गहराई हो ये ग्यारह हज़ार बाईस मीटर की गहराई है। सोचिए ग्यारह हज़ार मतलब ग्यारह हज़ार का मतलब क्या है, ग्यारह किलोमीटर लगभग उसकी गहराई है। प्यूर्टो रिको गर्त जो अटलांटिक महासागर में कौन है, और ये यहाँ पर जो आप देखें प्रशांत महासागर, ये जो महासागर है ये जो है महासागरों में सबसे बड़ा महासागर है। और ये, ये जो है प्रशांत महासागर को रिंग ऑफ फायर भी कहते हैं। क्यों कहा जाता है जानते हैं? क्योंकि यहाँ जो है सबसे अधिक ज्वालामुखी क्षेत्र, सक्रिय ज्वालामुखी क्षेत्र हैं, इसलिए वहाँ पर इस, इसलिए प्रशांत महासागर को रिंग ऑफ फायर भी कहा जाता है। ट्वेंटी फोर नंबर क्वेश्चन देख लेते हैं। कह रहा है कि मानव शरीर की सबसे छोटी हड्डी कौन सी है? तो मानव शरीर की सबसे छोटी हड्डी जो है स्टेपी होता है, जो कान में पाया जाता है। मानव शरीर की सबसे छोटी हड्डी जो है स्टेपी है, जो कान की हड्डी होता है।
तो याद रखिएगा, इसको भूलिएगा नहीं। और सबसे बड़ी हड्डी कौन सी होती है मानव शरीर की, मुझे आप कमेंट करके बताइए। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। ट्वेंटी फाइव नंबर क्वेश्चन कह रहा है कि पीछे की ओर उड़ने वाला एकमात्र पक्षी कौन है? देखिए जैसे मतलब कोई ऐसा पक्षी भी है जो पीछे की ओर उड़ता है, तो पीछे की ओर उड़ने वाला हिमिंग बर्ड पक्षी आप जानते होंगे, पता भी होगा। हिमिंग बर्ड पक्षी पीछे की ओर उड़ने वाला एकमात्र पक्षी है दुनिया में। हिमिंग बर्ड पक्षी कौन सा? हिमिंग बर्ड है, जो ऐसी पक्षी है जो पीछे की ओर उड़ता है। आगे की ओर उड़ने के वाले पक्षी तो आप बहुत देखे होंगे, लेकिन यहाँ पर आप जानेंगे कि पीछे की ओर भी उड़ता है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। देखिए न्यूजीलैंड के बारे में आप जानते हैं, न्यूजीलैंड का जो राष्ट्रीय पक्षी है वो कीवी है। न्यूजीलैंड का राष्ट्रीय पक्षी क्या है? कीवी है, याद रखिएगा। और भारत का राष्ट्रीय पक्षी जो है क्या है? मोर है। चलिए नेक्स्ट देख लेते हैं ट्वेंटी सिक्स, ऑक्टोपस के खून का रंग कैसा है? ऑक्टोपस के खून के रंग के बारे में पूछा जा रहा है। आप लोग अपना खून का रंग तो जानते ही होंगे, तो ऑक्टोपस के बारे में भी जान लेते हैं। ऑक्टोपस का खून का रंग जो है वो क्या होता है? नीला होता है। ऑक्टोपस के खून का रंग नीला होता है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। ट्वेंटी सेवन नंबर क्वेश्चन क्या कर रहा है कि देखिए यहाँ पर दिया हुआ है साइन थीटा का वैल्यू दिया हुआ है रूट थ्री बाय टू दिया हुआ था, टेन थीटा थीटा का रहा है ज्ञात कर लेंगे। देखिए साइन थीटा, साइन सिक्सटी जो है कितना होता है? साइन सिक्सटी जो है, साइन सिक्सटी का वैल्यू, साइन सिक्सटी डिग्री का वैल्यू जो है रूट थ्री बाई टू होता है। तो इसका मतलब है थीटा का वैल्यू कितना है? सिक्सटी है, तो टेन सिक्सटी जो है रूट थ्री होता है, तो रूट थ्री होता है। तो इसका जो है डी ऑप्शन ट्वेंटी सेवन का डी ऑप्शन सही हो जाएगा। एक सेकंड में आपका क्वेश्चन बनने लायक था, लेकिन आपको मतलब सभी जो है वैल्यू याद होना चाहिए, जीरो डिग्री, तीस डिग्री, पैंतालीस डिग्री, साठ डिग्री, नब्बे डिग्री, ये आपको याद होना चाहिए, तब आपको ये आएगा। देखिए इस टेन थीटा मतलब इसका जो है रेशियो का वैल्यू याद रखने के लिए भी एक सिंपल सा ट्रिक है। उस ट्रिक से आप एकदम नॉर्मली याद रख सकते हैं, आपको कोई ज़रूरी नहीं है ज़्यादा माथापच्ची करने का। तो अगर आपको याद है, अगर आपको ट्रिक पता है तो आप एकदम निश्चिंत है, अगर नहीं पता है तो आप मुझे कमेंट करें, मैं उस ट्रिक का भी वीडियो लेके आऊँगा आप लोगों के लिए। देखिए मेरा काम ही आप लोगों का हेल्प करना, तो आप जो बोलेंगे आपको जो चाहिए वो आपको मिलेगा। तो आप मुझे लेकिन कमेंट कीजिए। मुझे पता है कि देखिए ये जो है नाइन्थ में जो है बहुत अच्छी तरीके से इसको बताया गया है, एट नाइन्थ में ही। टेंथ में तो इसका बहुत वास्ट है, इंटर में जाए जब जाएंगे आप पढ़ेंगे इंटर में तो एकदम ट्रिगोनोमेट्री का तो बुझिए वहाँ पर मतलब बहुत कुछ है उसके बारे में। तो मुझे लगता है कि आप लोग नाइन टेंथ अगर आप कंपटीशन की तैयारी कर रहे हैं तो नाइन टेंथ करके ही आए हैं, तो इसलिए मैं नहीं बताऊंगा। लेकिन हो सकता है कि आप बहुत दिन हो गया तो मतलब भूल गए होंगे, अगर ऐसी स्थिति है तो मैं ज़रूर बताऊंगा। तो लेकिन मुझे आपको बताना पड़ेगा कि मुझे आ, मैं भूल गया हूँ, तो आप कमेंट करिए इसके लिए। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। ट्वेंटी एट नंबर कह रहा है कि ऑस्ट्रेलिया का सबसे अधिक घनी आबादी वाला शहर कौन है? ऑस्ट्रेलिया की घनी आबादी वाला शहर पूछा जा रहा है, तो ऑस्ट्रेलिया का जो सबसे घनी आबादी वाला शहर है वो सिडनी है। कौन सा है? सिडनी है।
जो डार्लिंग नदी के किनारे बसा है। कौन सा डार्लिंग नदी के किनारे बसा है, याद रखिएगा। और ऑस्ट्रेलिया की राजधानी कैनबरा है। कौन सा? ऑस्ट्रेलिया की राजधानी कैनबरा है। चलिए ट्वेंटी नाइन नंबर क्वेश्चन देख लेते हैं। ट्वेंटी नाइन नंबर क्वेश्चन कह रहा है कि यदि एक वस्तु को इतना रुपया में बेचते हैं, कोई वस्तु है जिसको जो सैंतीस सौ पैंतीस रुपया में बेचने पर एक दुकानदार को दस प्रतिशत की हानि हो जाती है, बिल्कुल, तो इसे कितने रुपये में बेचेगी उसे दस प्रतिशत का लाभ हो। देखिए सैंतीस सौ पैंतीस रुपया में बेचता है, कितना बेचता है? सैंतीस सौ पैंतीस रुपया में बेचता है, तो उसको क्या हो रहा है? दस प्रतिशत की हानि हो रहा है। तो हमको क्या चाहिए? क्रय मूल्य निकालना है। तो क्रय मूल्य हंड्रेड होगा और जो बेचता है वो नाइन्टी हो जाएगा। इसे मल्टीप्लाई करेंगे। अब हमको चाहिए क्या? दस प्रतिशत का लाभ चाहिए, तो एक सौ दस करेंगे बट्टा एक सौ। जब आप इसको हंड्रेड से हंड्रेड कट जाएगा, ये जीरो से ये कट जाएगा। जब आप इसको सोल्व करेंगे, जब आप इसको सोल्व करेंगे तो आपको सिंपली आंसर आ जाएगा। देखिए इतना किया हुआ तो आप इसको गुना भाग कर ही सकते हैं, है कि नहीं? तो आप इसको सॉल्व करने के बाद होगा पैंतालीस सौ पैंसठ रुपया, मतलब बी ऑप्शन आपका सही हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। देखिए कह रहा है कि J E S U S जेसस को ई या E Z N E Z N P N कोडित किया जाए तो जे ए सी और जैक को क्या कोडित किया जाएगा। देखिए जे ई एस यू एस पहले हम लोग लिख लेते हैं, जे ई एस यू एस लिख लेते हैं और यहाँ लिख लेते हैं E Z N P N लिखेंगे, ठीक। देखिए जगह कम है तो जब आप देखेंगे तो ये क्या हो जाएगा, देखिए जे टेन होता है, है कि नहीं, ई फाइव होता है और एस जो है नाइनटीन होता है, यू जो है ट्वेंटी वन होता है और एस नाइनटीन होता है, ई फाइव होता है, जे ट्वेंटी सिक्स होता है, एन जो है फोर्टीन होता है। जब देखेंगे देखिए यहाँ टेन माइनस फाइव, फाइव का डिफरेंस है यहाँ पर जो है फाइव ये है और यहाँ ट्वेंटी सिक्स, तो ये जो है यहाँ पर आप देखेंगे ई और जेड है तो यहाँ पर फाइव का डिफरेंस है, फिर यहाँ उन्नीस और माइनस पाँच ये जो है आपका चौदह है, फोर्टीन है, तो आप फाइव का डिफरेंस सभी में आ रहा है। क्या है डिफरेंस फाइव का है, तो आप क्या करेंगे इसमें भी क्या करेंगे फाइव का डिफरेंस जब करेंगे तो आपको जो है ई भी एफ एक्स एफ आ जाएगा। क्या आ जाएगा, ई भी एक्स एफ आ जाएगा, मतलब बी ऑप्शन आपका सही हो जाएगा। आप पांच डिफरेंस करके क्या करना है, लिखना है। तो आप देखिए यहाँ जगह नहीं है इसलिए मैं नहीं बता सकता हूँ, लेकिन इतना आपको बता दिया तो आप निश्चित रूप से इतना कर लेंगे। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं, thirty one number question. Thirty one कह रहा है कि अगर देखिए मैं जो मैथ और रीजनिंग बता रहा हूँ और फुली यहाँ मतलब सॉल्यूशन तक नहीं जा पा रहा हूँ क्योंकि जगह की कमी है। अगर आपको आ, मतलब इतना बता देने के बाद भी अगर कुछ प्रॉब्लम होता है, आपको लगता है कि नहीं पूरा बताना चाहिए, तो आप मुझे कमेंट करें। मैं जो है वाइट बोर्ड पे ही आपको देखिए सेटअप उतना अच्छा नहीं है इसीलिए, लेकिन वो जितना है उस पर भी मैं काम चलाऊँगा, लेकिन आप लोग मुझे कमेंट करिए। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। थर्टी वन नंबर क्वेश्चन कह रहा है कि थर्टी वन नंबर कह रहा है कि बीस निरीक्षणों का अंक गणितीय माध्य पंद्रह है, मतलब कोई बीस निरीक्षण है उसका अंक गणितीय माध्य जो है पंद्रह दशमलव पाँच दिया हुआ है, ठीक है, पंद्रह दशमलव पाँच है। बाद में यह पाया गया कि एक निरीक्षण चौबीस की जगह बयालीस पढ़ लिया गया था। देखिए जब इसको गुना करेंगे तो ये जो गुना करने के बाद आ जाएगा आपको ये गुना करने के बाद आपको आ जाएगा पंद्रह दूना तीस, मतलब तीन सौ दस आ जाएगा। कितना हो जाएगा? तीन सौ दस आएगा टोटल। देखिए चौबीस की जगह बयालीस लिख लिया गया था, था तो चौबीस लेकिन लिखा था बयालीस, तो कितना ज़्यादा लिखा था, है कि नहीं? तो ज़्यादा आप जब बयालीस में से चौबीस घटाएंगे तो अठारह हो जाएगा। तो इसमें हम लोग क्या करेंगे, अठारह घटा देंगे। जब अठारह घटाने के बाद आपको क्या आ जाएगा, दो सौ बिरानवे आ जाएगा। दो सौ बिरानवे इसको क्या करना है, दो बीस से डिवाइड करना है, तो जो नया हो जाएगा चौदह दशमलव सिक्स, मतलब फोर्टीन पॉइंट सिक्स क्या हो जाएगा, फोर्टीन पॉइंट सिक्स। नया जो है अनुपात क्या हो जाएगा, नया माध्य फोर्टीन पॉइंट सिक्स हो जाएगा। तो थर्टी वन का सी ऑप्शन आपका सही है। तो चलिए थर्टी टू लेते हैं। कह रहा है कि मूलधन का पता लगाएं जो साधारण ब्याज की आठ प्रतिशत वार्षिक दर से नौ महीने में एक सौ नौ महीने में कह रहा है कि एक हज़ार रुपये हो जाता है। चलिए कुछ नहीं है, देखिए सिंपल सा क्वेश्चन है। मूलधन क्या करेंगे हम लोग यहाँ पर एक्स मान लेंगे। एक्स जब मूलधन पता चल जाएगा तो हम लोग को क्या निकल जाएगा, ब्याज निकल जाएगा, क्योंकि मिश्रधन यहाँ पर दिया हुआ है एक हज़ार रुपया। तो मूलधन माइनस बी मिश्रधन माइनस मूलधन होता है तो एक हज़ार माइनस एक्स हो जाएगा, और एक हज़ार माइनस एक्स क्या हो जाएगा आपका, ब्याज हो जाएगा। और ब्याज का फॉर्मूला आपको पता है क्या होता है, P into R into T by hundred होता है कि नहीं। जब आप इस फॉर्मूला पर सोल्व करेंगे तो आपको एक्स का वैल्यू निकल जाएगा नौ सौ तैंतालीस दशमलव तीन नौ रुपया, मतलब नौ सौ तैंतालीस दशमलव लगभग चालीस पैसा। तो नौ सौ बत्तीस, थर्टी टू का जो आपका नौ सौ तैंतालीस, तो ये आपका सी ऑप्शन सही हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं, थर्टी थ्री। थर्टी थ्री कह रहा है कि निम्नलिखित में से जो नीचे दिया हुआ अन्य से एकदम भिन्न को चुने। जहाँ देखिए गाय है, डायनासोर है, शेर है, सांप है, बंदर है। देखिए ये जो गाय, डायनासोर, शेर, सांप और बंदर, ये सभी कुछ में आपको डायनासोर एकदम, डायनासोर जो है एक विलुप्त प्राणी है जो पहले था, बहुत भीमकाय शरीर था इसका। तो डायनासोर आपको सबसे भिन्न नजर आएगा। क्या है डायनासोर, तो आपको इसमें जो है बी ऑप्शन डायनासोर सबसे सही है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं, थर्टी फोर नंबर क्वेश्चन देख लेते हैं। थर्टी फोर कह रहा है कि पाँच लीटर चीनी के मिश्रण में छः प्रतिशत चीनी है। क्या पाँच लीटर चीनी के मिश्रण में छः प्रतिशत चीनी है, उसमें एक लीटर पानी भाप बन जाता है, शेष मिश्रण में चीनी का प्रतिशत ज्ञात करें। देखिए कुछ नहीं है, जो चीनी है पाँच लीटर चीनी में छः प्रतिशत चीनी है, पाँच लीटर चीनी के मिश्रण में, मतलब कोई मिश्रण है चीनी का उसमें छः प्रतिशत चीनी है, तो छः प्रतिशत हम लोग क्या करेंगे, फाइंड कर लेंगे। परसेंट जब हटाएंगे तो बट्टा क्या हो जाएगा, एक सौ हो जाएगा। तो ये कितना हो जाएगा, ये जो है मतलब पॉइंट थ्री जीरो इतना लीटर चीनी निकल जाएगा, है कि नहीं। अब पानी क्या करेंगे हम लोग टोटल में से, आ, मतलब इतना चीनी है, अब क्या करेंगे पानी निकालेंगे। तो टोटल में से पाँच लीटर मिश्रण है, पाँच लीटर में से अगर इतना घटा देंगे तो वो क्या आ जाएगा आपका, उतना जो है पानी आ जाएगा, ठीक है ना। अब एक लीटर पानी आप देख रहे हैं कि एक लीटर भाप बन जाता है, तो अब कितना हो जाएगा, देखिए जब इसको पाँच लीटर में से इतना घटाएंगे तो चार दशमलव सेवन जीरो इतना लीटर जो है पानी आ जाएगा। अब इसमें से एक लीटर क्या कर रहा है कि भाप बन जाता है, तो एक लीटर फिर आप इसमें से घटा देंगे तो तीन दशमलव सत्तर हो जाएगा, इतना पानी बच जाएगा। अब कह रहा है कि चीनी का प्रतिशत ज्ञात करने के लिए, तो चीनी कितना है, थी मतलब पॉइंट थ्री जीरो है। अब क्या है आपको चार लीटर बच जाता है, टोटल में से एक लीटर निकलता है, चार लीटर बच जाता है। इसको हंड्रेड से जब मल्टीप्लाई करेंगे, परसेंट में चेंज करने के लिए हंड्रेड से मल्टीप्लाई करेंगे, इसको जब सोल्व करेंगे तो आपको तीस बट्टा चार मतलब आंसर आ जाएगा। तीस बट्टा चार मतलब सात चौका अट्ठाईस, सात दशमलव पाँच आ जाएगा। चौंतीस का बी ऑप्शन आपका सही हो जाएगा। चलिए पैंतीस देख लेते हैं। पैंतीस नंबर क्वेश्चन कह रहा है कि ए और बी के वेतन का योग इतना रुपया है। ए और बी कोई दो आदमी हैं जिसका वेतन जो है पच्चीस हज़ार रुपया योग है, मतलब दोनों मिला के पच्चीस हज़ार रुपया कमाते हुए अपने वेतन का पचहत्तर प्रतिशत खर्च कर देता है, ठीक। <clears throat> उसकी बचत का अनुपात इतना है, देखिए पचहत्तर प्रतिशत खर्च करता है, मतलब पच्चीस हज़ार रुपया उसका वेतन है, पचहत्तर प्रतिशत खर्च करता है और बचत जो है इतना अनुपात है, तो बचत कितना हो जाएगा, पच्चीस परसेंट बच जाएगा, है कि नहीं। तो पच्चीस परसेंट बट्टा हंड्रेड, इसको जो है रुपया में चेंज करेंगे, ये जो आपको जब इसको सोल्व करेंगे तो ये जो है बासठ सौ पचास रुपया आ जाएगा। कितना आ जाएगा, बासठ सौ पचास रुपया। देखिए और ये तो बचत हो जाएगा, बचत का अनुपात इतना कर रहा है तो चौबीस और चौदह और ग्यारह कितना हो जाएगा, पच्चीस हो जाएगा। पच्चीस का वैल्यू मतलब कितना है, पच्चीस का वैल्यू जो आपको बासठ सौ पचास दिया हुआ है, तो यहाँ से एक का वैल्यू आपको आ जाएगा। जब एक का वैल्यू आ जाएगा तो चौदह से आप मल्टीप्लाई करके चौदह का वैल्यू ग्यारह का वैल्यू तो आपको उसका अनुपात आ जाएगा। तो जब आप इसको सोल्व करेंगे तो आपको चौदह हज़ार और ग्यारह हज़ार रुपया आ जाएगा, चौदह हज़ार और ग्यारह हज़ार रुपया। तो आपका जो है बी ऑप्शन सही हो जाएगा। चलिए थर्टी सिक्स नंबर देख लेते हैं। थर्टी सिक्स नंबर क्वेश्चन कह रहा है कि भारतीय विज्ञान संस्थान कहाँ पर स्थित है। तो भारतीय विज्ञान संस्थान जो है, भारतीय विज्ञान संस्थान बेंगलुरु में स्थित है। कहाँ पर? बेंगलुरु में स्थित है, याद रखिएगा, इसको भूलिएगा नहीं, बहुत बार पूछा जा चुका है। और केंद्रीय चमड़ा अनुसंधान कहाँ पर स्थित है? चेन्नई में स्थित है। भारतीय भूचुंबकीय संस्थान मुंबई में स्थित है, भूलिएगा नहीं, इसको याद रखिए। चलिए थर्टी सेवन नंबर क्वेश्चन देख लेते हैं। थर्टी सेवन नंबर क्वेश्चन कर रहे हैं, निम्नलिखित में से कौन सा खेल ओलंपिक खेल से हटा दिया गया है? तो ओलंपिक खेल से जो आपको बेसबॉल तो है, कर्लिंग है, बे वॉलीबॉल और बेसबॉल, बेसबॉल को हटाया गया है। किसको हटाया गया है? बेसबॉल को हटाया गया है, बास्केटबॉल भी है। तो आपका सी ऑप्शन सही है, थर्टी सेवन का सी ऑप्शन सही है। चलिए थर्टी एट नंबर क्वेश्चन देख लेते हैं। कह रहा है कि दस पुरुष आठ दिन में एक नहर की खुदाई कर सकता है। चलिए ठीक है, दस पुरुष जो है आठ दिन में काम कर लेता है, एक नहर की खुदाई करना, ठीक कर सकते हैं। तो पंद्रह पुरुष इस कार्य को, चलिए बराबर पंद्रह पुरुष कितना दिन में इस कार्य को पूरा करने कितना समय लेंगे? चलिए हम लोग सम, समय देख लेते हैं। तो जब आप कितना समय लेंगे उसको टी मान लेते हैं। जब इसको टी निकालेंगे तो क्या हो जाएगा, दस गुने आठ बटा पंद्रह हो जाएगा। जब इसको आप सोल्व करेंगे पाँच दूना दस, पाँच तिया पंद्रह, सोलह बटा तीन हो जाएगा। सोलह बटा तीन मतलब पाँच तिया पंद्रह दशमलव तीन तीन हो जाएगा, है कि नहीं।
तो पाँच दशमलव तीन तीन तो आपका डी ऑप्शन आपका सही हो जाएगा। चलिए thirty nine number question, computer के संदर्भ में लैन क्या है? लैन जो है लोकल एरिया नेटवर्क होता है। क्या होता है? लोकल एरिया नेटवर्क होता है। एल ए एन लैन को लोकल एरिया नेटवर्क बोलते हैं। और डब्लू डब्लू ए एन एक वैन का भी नाम सुनेंगे, डब्लू ए एन तो वैन क्या है? वाइड एरिया नेटवर्क होता है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं, thirty nine forty number question. Forty कह रहा है कि यदि तीन छः सात एक्स ग्यारह पंद्रह उन्नीस बीस पच्चीस और अट्ठाईस आरोही क्रम में है और उसकी माध्य पंद्रह है तो एक्स का वैल्यू, देखिए माध्य क्या करते हैं हम लोग फाइंड करने के लिए, माध्य होता है दी गई जितनी संख्याएं हैं ये सारा का योग बट्टा टोटल नंबर ऑफ, मतलब टोटल नंबर, ये संख्या का जितना नंबर है उतना। तो यहाँ पर क्या करेंगे, टोटल को ऐड कर देंगे, मतलब तीन प्लस छः प्लस सात इस तरह से अट्ठाईस तक सभी को ऐड कर देंगे। टोटल नंबर कितना है तो दस, सभी को जोड़ के दस से डिवाइड कर देंगे, जो आपका आ जाएगा वो क्या होगा, माध्य हो जाएगा। तो जब माध्य कितना दिया हुआ, पंद्रह दिया हुआ है, तो जब इसको इक्वल कर देंगे, इसमें यहाँ एक्स का वैल्यू जब आप इसके फाइंड करेंगे तो आपका यहाँ से एक्स निकल जाएगा, तो एक्स जो है आपको सिक्सटीन आएगा, तो आपको डी ऑप्शन आपका सही हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं, फोर्टी वन नंबर क्वेश्चन। देखिए आपको समझ में आया कि नहीं, एकदम सिंपल सा है। मतलब माध्य क्या होता है, देखिए माध्य यहाँ पंद्रह दिया हुआ है और ये जो जितनी संख्या है सबको जोड़ देंगे, ठीक। अब बट्टा इतनी संख्या कितनी है तो दस है, उसको डिवाइड कर देंगे। तो यहाँ पर आप देखेंगे जब जोड़ेंगे तो एक तो एक्स है तो एक्स आएगा और सभी संख्या को जोड़ने के बाद ये कुछ आ जाएगा। तो यहाँ पर ये दस इस साइड चला जाएगा तो पंद्रह गुने दस हो जाएगा, यहाँ एक्स बच जाएगा। जब इस सभी को जोड़ेंगे इस साइड ला करके इसमें से घटा देंगे तो क्या हो जाएगा, आपको जो बचेगा वो सोलह बच जाएगा। तो आपका डी ऑप्शन आपका क्या हो जाएगा, सही हो जाएगा। एकदम सिंपल सा क्वेश्चन है, इसको आप हार्ड मत बनाएं, एक बार करके देखें आपको सिंपल हो जाएगा। कह रहा है कि वर्तमान में हमारे द्वारा उपयोग किए जाने वाला रासायनिक प्रतीकों की उपयोग विधि किसने तैयार की थी? फोर्टी वन नंबर क्वेश्चन, वर्तमान में हमारे द्वारा उपयोग किए जाने वाले रासायनिक प्रतीकों के जो रासायनिक प्रतीक आप देख रहे हैं जैसे हीलियम, नियॉन, आर्गन, क्रिप्टन, वो कौन तैयार किए थे? तो ये बर्जीलियस ने तैयार किए थे। कौन किए थे? बर्जीलियस। सी ऑप्शन आपका सही है, याद रखिएगा, भूलिएगा नहीं। कह रहा है कि पृथ्वी का जल चक्र किसके द्वारा संचालित होता है? तो पृथ्वी का जल चक्र जो है किसके द्वारा संचालित होता है? तो सूर्य के द्वारा संचालित होता है। देखिए सूर्य क्या करता है, जब सूर्य से धूप निकलती है तो पृथ्वी पर क्या होता है, गर्म होता है, यहाँ से जो है पानी गर्म होकर के भाप के रूप में ऊपर जाता है, फिर ऊपर वही पानी बन के फिर नीचे आता है। तो जल चक्र इस तरह से चलता रहता है। तो मेनली रूप से पृथ्वी का जल चक्र जो है सूर्य ही संचालित करता है। फोर्टी टू का सी ऑप्शन आपका सही है। चलिए फोर्टी थ्री देख लेते हैं। ओ एन जी सी क्या है? ओ एन जी सी का मुख्यालय कहाँ स्थित है? ओ एन जी सी का मुख्यालय जो देहरादून में स्थित है। कहाँ पर स्थित है? ओ एन जी सी का मुख्यालय देहरादून में स्थित है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। पेन का लेखक, पेन का लेखक से वही संबंध है जो सुई का। देखिए पेन का लेखक से, पेन का लेखक जो है कुछ भी लिखते हैं, पेन के द्वारा लिखते हैं, सुई का संबंध किससे होगा? चलिए नेक्स्ट देख लेते हैं। सिलाई से सुई सिलाई करता है, धागा दर्जी, सिलाई मशीन। तो फोर्टी फोर का देखिए, सुई क्या करता है, दर्जी जो है सुई के हेल्प से कोई काम कर पाता है, मतलब सी पाता है। उसी तरह जिस तरह से लेखक पेन के हेल्प से ही कुछ लिख पाता है, तो आपका जो सी ऑप्शन सही हो जाएगा। चलिए फोर्टी फाइव देख लेते हैं। फोर्टी फाइव कह रहा है कि एक बिलियन डिवाइडेड बाय हंड्रेड क्या होता है। देखिए एक सिंपल सा बात है, एक बिलियन जो होता है, एक बिलियन दस करोड़ के बराबर होता है। कितना होता है? दस करोड़। चलिए दस करोड़ लिख लेते हैं, इकाई दहाई सैकड़ा हजार दस हजार लाख दस लाख करोड़, दस करोड़, दस करोड़ के बराबर होता है। ठीक, इसको डिवाइड करना है हंड्रेड से। जब हंड्रेड से डिवाइड करेंगे तो दो जीरो काट देंगे, एक दो जीरो कटने के बाद कितना हो जाएगा, इकाई दहाई सैकड़ा हजार दस हजार लाख दस लाख, तो कितना हो जाएगा, दस लाख हो जाएगा। एक बिलियन जो है दस लाख के बराबर हो जाएगा, आपका डी ऑप्शन सही हो जाएगा। चलिए forty seven number question, sorry forty six देख लेते हैं। Next question forty six number, देखिए फोर्टी सिक्स का लाइक रॉबर्ट गॉलब्रेथ, रॉबर्ट गॉलब्रेथ को बेहतर तरीके से किस नाम से जाना जाता है? और रॉबर्ट गॉलब्रेथ का कोई दूसरा भी नाम है। रॉबर्ट गॉलब्रेथ को से जे के रॉलिंग के नाम से भी जाना जाता है। क्या है? जे के रॉलिंग के नाम से भी जाना जाता है। देखिए इस तरह का भी क्वेश्चन आता है, इस तरह की बातें आप जल्दी कहीं पढ़ते नहीं हैं, तो इस तरह के क्वेश्चन पर भी आप ध्यान दें। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। कह रहा है कि दो अंकों की दो संख्याओं का गुणनफल इतना है, कोई दो अंक की कोई संख्या है, वो भी दो अंकों की दो संख्या है, दोनों का गुणनफल इतना है और उसका लस जो है, लस एल सी एम जो एक सौ अस्सी है, संख्याएं ज्ञात करें। तो हम लोग क्या करेंगे, आप जानते हैं कि लस गुणे मौस क्या होता है, दोनों संख्या के गुणनफल होता है। तो यहाँ पर हम पहले क्या करेंगे, मौस फाइंड कर लेंगे। तो मौस मतलब एच सी एफ फाइंड करेंगे। एच सी एफ फाइंड करने के लिए क्या करेंगे, दोनों संख्या का गुणनफल और बट्टा लस एल सी एम, तो एक सौ अस्सी। जब इसको आप सोल्व करेंगे तो आपको बारह आ जाएगा। तो लस तो यहाँ पर आप देख रहे हैं, तो देखिए यहाँ पर जो है आपको आ, मतलब एच सी एफ इतना है और एल सी एम इतना है। जब आप इस संख्या में चेक करेंगे तो आपको जो है ये बी ऑप्शन, मतलब बी आप चेक करके देख लीजिए, आपको इसी दो का मतलब लॉस इतना आएगा, आ, मतलब एच सी एफ इतना आएगा और एल सी एम इतना आएगा, तो आपका जो है बी ऑप्शन सही होगा। बी ऑप्शन क्या होगा, सही होगा। फोर्टी सेवन का बी ऑप्शन। चलिए नेक्स्ट देख लेते हैं फोर्टी एट। कह रहा है कि मत्स्य झुंड का संबंध मछली से है। मत्स्य झुंड, मत्स्य जो है झुंड में रहता है, उसका संबंध मछली से, वही कॉलोनी के संबंध कि, किससे है? तो देखिए चींटियाँ जो है कि चींटियाँ भी आप देखते होंगे जो मतलब झुंड में रहती है, उसको जो है क्या बोलते हैं, चींटियों के झुंड को कॉलोनी बोलते हैं। और मत्स्य के झुंड को, मत्स्य झुंड, मछली का जो झुंड होता है उसे, मछली जो एक साथ मिलकर रहते है उसे झुंड बोला जाता है, और चींटियाँ जो एक साथ मिलकर रहते हैं उसे कॉलोनी बोलते हैं। तो आपका ए ऑप्शन सही है। चलिए फोर्टी नाइन देख लेते हैं। कह रहा है कि एक सौ अंठानवे और अठहत्तर का एच सी एफ ज्ञात करें।
देखिए बहुत सिंपल क्वेश्चन है, एक सौ अंठानवे और अस्सी एफ़ का आप ये बच्चे से पढ़ते आए तो ये आपको मतलब निश्चित रूप से एकदम ईजी में हो जाएगा। आप इसे गुणनखंड और भाग विधि दोनों से कर सकते हैं। तो ये इसका जो है सिक्स ऑप्शन आपका सी ऑप्शन सही होगा, सिक्स आएगा। चलिए करके देख लीजिए क्योंकि ये बहुत सिंपल है, इसे मैं नहीं बताने वाला हूँ। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखा रहा है कि प्रतीकों का किस सही सेट का चयन करें। देखिए यहाँ पर जो है इसमें भी मैं आपको बोलूँगा मतलब ऊपर से करें। देखिए यहाँ प्रतीक सेट करना है, मतलब जैसे देखिए ए में है गुना है भाग है, गुना है प्लस है और भाग है, मतलब यहाँ पर आपको गुना प्लस भाग सेट करना है। तो यहाँ उल्टा करके आप जब इसे चेक करेंगे तो आपको जो डी ऑप्शन है फिफ्टी का डी ऑप्शन ही सही हो जाएगा। मतलब प्लस है, गुना है और यहाँ पर डिवीजन का साइन है। जब इसको आप मतलब पुट करेंगे इस तरह से तो आपको यही सही आएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। फिफ्टी वन कह रहा है कि थॉमस कप खेल से किस खेल से जुड़ा है। देखिए जब आप खेल और उसके कप के बारे में पढ़ेंगे, बहुत सारे कप होते हैं और बहुत सारे खेलों से जुड़ा हुआ, तो ये भी आप एक बार देख लीजिए क्योंकि इससे संबंधित क्वेश्चन जो आपको हर एक एग्जाम में, मतलब ये एन टी पी सी नहीं, एस एस सी हो, जे ई हो, बी पी एस सी हो, सभी में ये क्वेश्चन एक एक ना एक देखने को मिल जाता है। थॉमस कप का संबंध जो है बैडमिंटन से, किससे? थॉमस कप का संबंध बैडमिंटन से है, भूलिएगा नहीं, याद रखिएगा। और कप का नाम है बर्ना बेलेक कप। कौन? बर्ना बेलेक कप जो है टेनिस से संबंधित है। चलिए ये क्वेश्चन है, कह रहा है यहाँ पर देखिए यहाँ पर दिया हुआ है ये जो है ये सिंबल का मल्टीप्लिकेशन अड़तालीस है। जब इसको मतलब छः गुने आठ करेंगे तो ये अड़तालीस हो जाएगा। जब इसका मल्टीप्लाई है चौबीस है तो इसका मतलब ये चार गुने जब छः करेंगे, क्योंकि देखिए यहाँ त्रिभुज जो जिस तरह से उसका सिंबल छः है तो यहाँ त्रिभुज को आपको छः लेना हो तो छः चौका चौबीस हो जाएगा। तो यहाँ पर जो है ये जो चतुर्भुज है और यहाँ जो वृत्त है इसका गुणनफल आठ है, तो ये जो है दो गुने चार, क्योंकि दो गुने चार, देखिए यहाँ पर चार आपको इस वृत्त का जो साइन है इसको चार आपको लेना ही पड़ेगा, क्योंकि यहाँ पर आप वृत्त को चार ले चुके हैं कि नहीं, इतना आ रहा है। तो यहाँ कह रहा है त्रिभुज और इसका, तो देखिए इसका जो वैल्यू है ये टू लिए हैं यहाँ पर, और ये त्रिभुज जो है यहाँ पर आप छः ले चुके हैं, छः दूने कितना हो जाएगा, बारह हो जाएगा। तो यहाँ पर जो है बी ऑप्शन फिफ्टी टू का बी ऑप्शन आपका सही है। चलिए फिफ्टी थ्री देख लेते हैं। इस श्रृंखला में प्रश्न चिन्ह के स्थान पर कौन सी संख्या होगी। देखिए यहाँ जो प्रश्न चिन्ह है यहाँ पर पूछा जा रहा है कि देखिए जी इस दोनों संख्या के बीच का जो डिफरेंस देखेंगे तो प्लस तीन का है, ठीक है। इस दोनों के बीच देखेंगे तो यहाँ प्लस फोर है, इस दोनों के बीच देखेंगे तो प्लस फाइव है, मतलब एक एक क्या कर रहा है बढ़ रहा है। तो यहाँ इस दोनों के बीच क्या करेंगे हम लोग, एक जोड़ देंगे, मतलब प्लस सिक्स जोड़ेंगे। तो इसमें जब प्लस सिक्स जोड़ेंगे तो यहाँ पर कितना हो जाएगा, आठ छः चौदह, मतलब चौवालीस हो जाएगा। और इस दोनों के बीच भी देखेंगे तो आप प्लस सेवन का डिफरेंस है कि नहीं, तो आपको यहाँ पर जो है प्रश्न चिन्ह है वहाँ पर फोर्टी फोर आ जाएगा, तो आपका जो है बी ऑप्शन क्या हो जाएगा, सही हो जाएगा। चलिए फिफ्टी थ्री फिफ्टी फोर देख लेते हैं। फिफ्टी फोर कह रहा है कि दो फरवरी दो हज़ार बारह का अंतिम दिन बुधवार था, तो फरवरी दो हज़ार ग्यारह का अंतिम दिन क्या होगा। देखिए दो फरवरी दो हज़ार बारह, देखिए दो हज़ार बारह सबसे पहले लीप वर्ष है। जब लीप वर्ष होता है और उससे अगले या उसमें जनवरी फरवरी और शामिल होता है तो हम लोग अगले या पिछले जब वर्ष का दिन ज्ञात करते हैं सेम डे का, तो क्या करते हैं, दो प्लस या माइनस करते हैं। जब लीप ईयर नहीं होता तो एक ही प्लस या माइनस करके हम लोग सामान्यतः निकाल लेते हैं। तो देखिए यहाँ पर कह रहा है कि अंतिम दिन बुधवार, अंतिम दिन क्या होगा लीप वर्ष में उनतीस दिन का होता है। यहाँ पर क्या होगा अंतिम दिन इसका अट्ठाईस फरवरी होगा। तो इसका जब हम लोग ज्ञात करेंगे तो माइनस दो करेंगे। तो देखिए यहाँ पर दिन बुध है, बुधवार था तो बुध में से अगर दो जाएंगे, दो घटा देंगे, बुध में से हम लोग दो घटाएंगे तो क्या होगा, बुध से पहले क्या होता है एक मंगल, मंगल से पहले सोम, तो कौन सा हो जाएगा सोमवार हो जाएगा। फिफ्टी फोर का बी ऑप्शन आपका सही हो जाएगा, सोमवार हो जाएगा। चलिए फिफ्टी फाइव देख लेते हैं। फिफ्टी फाइव नंबर क्वेश्चन कह रहा है कि एक फिफ्टी फाइव कह रहा है कि एक परीक्षा में पच्चीस सवाल हैं। देखिए कोई एक परीक्षा है उसमें पच्चीस सवाल है, पच्चीस सवाल पूछा गया है और कह रहा है कि प्रत्येक सही जवाब के लिए चार अंक दिए जाते हैं। माने एक क्वेश्चन अगर आप सही बना लेते हैं तो आपको चार अंक दिया जाता है। जिस तरह से आप रेलवे में एग्जाम देते हैं तो एक क्वेश्चन के लिए आपको क्या दिया जाता है, दो नंबर दिया जाता है और तीन पर एक नंबर काट लिया जाता है। उसी तरह से चार अंक दिए जाते हैं और प्रत्येक गलत जवाब के लिए दो अंक काटे जाते हैं। मतलब एक जब गलत जवाब देगा तो दो अंक काट लिया जाएगा। तो यदि सीमा ने सत्तर अंक प्राप्त किए हैं, क्या किए हैं, इसको सीमा है जो सत्तर अंक प्राप्त किए तो उसने कितने सवाल सही बनाए। देखिए ये सिंपल सा क्वेश्चन, इसमें कुछ नहीं करना है। देखिए हम क्या करेंगे, मान के चलिए टोटल पच्चीस सवाल हैं कि नहीं, और प्रत्येक के लिए चार अंक दिया जाता है। तो हम लोग क्या करेंगे यहाँ पर देखिए उसने एक्स क्वेश्चन बनाया, एक्स को चार से मल्टीप्लाई कर देंगे तो उसको टोटल नंबर आ जाएगा, कितना नंबर आया है कि नहीं, इसमें माइनस कर देंगे जिसने उसने जितना गलत किया तो गलत कितना करेगा, मान के चलिए इतना एक्स सही किया है तो गलत कितना करेगा, टोटल माइनस जितना सही किया उतना, तो एक्स सही किया है और गलत के लिए उसको कितना नंबर काटा जाता है दो, और ये जब जब दोनों को इसको क्या करेंगे ऐड कर देंगे तो उसको कितना नंबर आ रहा है, सेवेंटी नंबर आ रहा है। जब आप इस इक्वेशन को सोल्व कर लेंगे तो एक्स का ये वैल्यू आ जाएगा आपको ट्वेंटी, है कि नहीं। तो वो क्या करती है, मतलब कि उसने कितने सवाल सही किए हैं, तो बीस सवाल सही किए हैं। वैसे भी आप देख लीजिएगा चेक करके एकदम सही है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं, फिफ्टी फाइव नंबर क्वेश्चन, फिर फिफ्टी सिक्स कह रहा है कि वाई ज्ञात करें। यहाँ पर ये इक्वेशन है, यहाँ पर वाई का वैल्यू ज्ञात करना है। देखिए ये सिंपल सी, ये सिंपल सा इक्वेशन है, यहाँ क्या करेंगे दोनों का एलसीएम ले लेंगे, फिर यहाँ पर जो सिंपल से आप लोग एलसीएम के जो विधि से बनाते हैं उससे बनाएंगे, आपको ये सिंपली बन जाएगा। तो यहाँ पर जो है क्या हो जाएगा, यहाँ पर जो आपका वाई का वैल्यू आएगा जाए आएगा वो जो आएगा थर्टी फोर बाय एट आएगा। थर्टी फोर बाय एट जब इसको डिवाइड करेंगे तो फोर पॉइंट टू फाइव आएगा, मतलब फोर पॉइंट टू फाइव, मतलब बी ऑप्शन फिफ्टी सिक्स का बी ऑप्शन सही हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट देख लेते हैं फिफ्टी सेवन, सूर्य की ऊर्जा किस माध्यम से उत्पन्न होती है। जब सूर्य में जो ऊर्जा उत्पन्न होती है, क्योंकि आप देख रहे हैं कि इतना दूर अवस्थित स्थित है सूर्य, फिर भी हम लोग को यहाँ पर गर्मी लगता है, इसका मतलब है उसमें तो ऊर्जा जरूर होगा। तो वो जो है सूर्य में जो है परमाणु संलयन परमाणु संलयन के कारण, न्यूक्लियर फ्यूजन के कारण क्या होता है, ऊर्जा उत्पन्न होती है। और ये, ये मतलब इतनी मात्रा में होती है कि हम लोग इतना पंद्रह, लगभग पंद्रह करोड़ किलोमीटर डिस्टेंस पर भी हम लोग उसे फील करते हैं। और सूर्य जो है सौरमंडल का क्या है, सबसे प्रधान है। सूर्य का उम्र लगभग जो है फाइव बिलियन, क्या है, फाइव बिलियन वर्ष का उम्र लगभग अनुमानित किया गया। चलिए नेक्स्ट देख लेते हैं fifty eight number question. Fifty eight number question कह रहा है कि अध्यापक छात्र तो नर्स क्या होगा। मतलब देखिए अध्यापक का संबंध छात्र से होता है तो नर्स का संबंध किससे होगा, देखिए चिकित्सक होगा, डॉक्टर होगा, रोगी होगा, इंजेक्शन होगा। रोगी से हो जाएगा, नर्स का क्या होगा, फिफ्टी एट का सी ऑप्शन रोगी से हो जाएगा। चलिए फिफ्टी नाइन, निम्न में से अन्य से एकदम भिन्न को चुने। दौड़ना है, कूदना है, योग है और टहलना है। तो इसमें योग क्या है, एक सिस्टम में किया जाता है, तो योग क्या हो जाएगा, फिफ्टी नाइन का सी आपका डिफरेंस हो जाएगा। दौड़ना, कूदना, टहलना, इससे योग डिफरेंस है। चलिए नेक्स्ट डे नेक्स्ट देख लेते हैं सिक्सटी नंबर क्वेश्चन। सिक्सटी कह रहा है कि निम्नलिखित में से कौन सा शहर वास्तुकला की दृष्टि से नियोजित शहर है। तो वास्तुकला की दृष्टि से जो पंजाब स्थित चंडीगढ़ जो है, चंडीगढ़ वास्तुकला की दृष्टि से सबसे नियोजित शहर है। चलिए नेक्स्ट देख लेते हैं सिक्सटी वन कह रहा है कि सबसे बड़ा स्तनपायी कौन सा है। सबसे बड़ा स्तनपायी मतलब मेमेल, जो अपने बच्चों को दूध पिलाती है उसे मेमेल बोलते हैं, स्तनपायी बोलते हैं। तो सबसे बड़ा स्तनपायी कौन सा है, ब्लू व्हेल। क्या है, ब्लू व्हेल सबसे बड़ा स्तनपायी है। चलिए नेक्स्ट देख लेते हैं सिक्सटी टू नंबर क्वेश्चन कह रहा है कि शब्द विषुव, विषुव इक्विनॉक्स संदर्भित करता है। विषुव का मतलब क्या होता है, किसको संदर्भित करता है, तो विषुव जो है दिन और रात एक समान अवधि के होते हैं, इसको विषुव के द्वारा संदर्भित किया जाता है, विषुव के द्वारा प्रदर्शित किया जाता है। देखिए यहाँ पर ट्रिपल स्टार लगा हुआ है, एकदम बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, याद रखिएगा इसको, भूलिएगा नहीं। चलिए सिक्सटी थ्री नंबर क्वेश्चन देख लेते हैं। सिक्सटी थ्री नंबर क्वेश्चन कह रहा है कि जेम्स द्वारा गणित, विज्ञान और इतिहास में प्राप्त किए गए अंकों का योग इतना है, यदि 89 है, यदि इसके भाषा के अंक भी जोड़ दिए जाते हैं तो औसत घटकर इतना हो जाता है, तो उसके भाषा में उसके द्वारा प्राप्त किए गए अंक ज्ञात करें। देखिए गणित, इतिहास, विज्ञान और इतिहास में जो है इसको 89 औसत आता है कि नहीं, मतलब तीन सब्जेक्ट में उसको इतना औसत आता है, तो हम टोटल अगर तीन सब्जेक्ट का मार्क्स निकालेंगे तो इसको क्या करेंगे, तीन से मल्टीप्लाई कर देंगे तो ये कितना हो जाएगा, टू सिक्सटी सेवन हो जाएगा। अब क्या कह रहा है कि उसको जो है मतलब चौथा जो भाषा का सब्जेक्ट है उसका भी ऐड कर देते हैं तो कितना आ जाता है, eighty eight point two five. तो ये चार भाषा इसमें है, तो इस दोनों अब इसको मल्टीप्लाई करेंगे तो टोटल आ जाएगा, तो कितना हो जाएगा, तीन सौ तिरपन मल्टीप्लाई करने के बाद आ जाएगा। अब कह रहा है कि भाषा में कितना प्राप्त किया है, तो क्या करेंगे, इसमें से इसको घटा देंगे, घटाएंगे तो भाषा का आ जाएगा, जब घटाएंगे आप तो 86, मतलब उसको जो भाषा में कितना आया है 86 आया है, तो भाषा में 86 आया है, तो आपको सी ऑप्शन सही हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट देख लेते हैं सिक्सटी फोर नंबर क्वेश्चन।
सिक्सटी फोर कह रहा है कि अंकिता 40 मीटर लंबी और 30 मीटर चौड़ाई वाले एक आयताकार खेत के कोने पर खड़ी है, मतलब 40 मीटर लंबा है और 30 मीटर चौड़ा है। तो चलिए 40 मीटर लंबा ले लेते हैं और 30 मीटर कह रहा है कि चौड़ा एक आयताकार खेत ले लेते हैं। इसमें कह रहा है कि मान के चलिए अंकिता यहाँ पर खड़ी है, कोने पर खड़ी है। यदि अंकिता केवल विकर्ण के साथ दौड़ती है, मतलब विकर्ण इसका क्या हो जाएगा, इस कोण से इस कोण के डिस्टेंस को क्या बोलते हैं, विकर्ण पर दौड़ती है और प्रारंभिक बिंदु पर वापस आ जाती है, मतलब यहाँ से दौड़ना शुरू की, यहाँ पर आई और फिर यहाँ से दौड़ करके प्रारंभिक बिंदु जहाँ से दौड़ी थी वहीं पर आ जाती है। तो अंकिता द्वारा कुल कितनी दूरी तय की गई? देखिए जब आप इसको यहाँ पर ये हा, मतलब क्या हो जाएगा, हाइपोटेनस हो जाएगा, मतलब विकर्ण हो जाएगा, कर्ण हो जाएगा, है कि नहीं। त्रिभुज अगर आप इसको राइट एंगल ट्रायंगल सोचेंगे तो ये कितना हो जाएगा, ये जो आपको ये तीस है, ये चालीस है, तो ये पचास हो जाएगा। देखिए पचास मीटर जाएगी, पचास मीटर आएगी, तो क्या हो जाएगा, एक सौ मीटर हो जाएगा। तो आपका ए ऑप्शन सही हो जाएगा, सिक्सटी फोर का ए ऑप्शन सही होगा। चलिए सिक्सटी फाइव देख लेते हैं। कह रहा है कि दो धनात्मक मतलब दो पॉजिटिव पूर्णांकों का गुणनफल इतना है, कोई दो पॉजिटिव पूर्णांक है, मान के चलिए एक्स वाई कोई भी दो चीज़ है, उसका गुणनफल इतना है, तब एक संख्या को दूसरी संख्या से विभाजित की जाए तो इतना बचता है। तो मतलब देखिए एक एक्स है और एक वाई, दोनों को गुना करेंगे तो कितना हो जाएगा, तीन सौ पचहत्तर हो जाएगा। कह रहा है कि एक को जब दूसरा से डिवाइड करेंगे, मतलब एक्स को अगर वाई से डिवाइड कर देते हैं तो कितना कह रहा है कि पाँच बट्टा फाइव बाई थ्री हो जा रहा है, है कि नहीं। तो यहाँ पर अगर हम x का वैल्यू फाइंड कर लेते हैं, x कितना हो जाएगा, फाइव वाई बाई थ्री। यहाँ क्या करेंगे, इस five y by three x का वैल्यू जो है उसको यहाँ पुट कर देंगे, फाइव वाई बाई थ्री। अब इसको सोल्व करेंगे तो y का वैल्यू आपको आ जाएगा। जब y का वैल्यू आ जाएगा तो फिर आप क्या करेंगे, y इसमें पुट करके x का वैल्यू भी फाइंड कर लेंगे। तो जब आप इस इक्वेशन को सोल्व करेंगे तो एक आएगा जो आपको पच्चीस आ जाएगा मतलब, और एक का वैल्यू आ जाएगा पंद्रह। तो कह रहा है कि छोटी संख्या के बारे में पूछ रहा है, सबसे छोटी संख्या, तो पंद्रह हो जाएगा आपका। देखिए मैं जितना बता दूँ आप उतना कीजिए, एक मिनट समय लगेगा लेकिन आपको एकदम सोल्व हो जाएगा। चलिए सिक्सटी सिक्स नंबर क्वेश्चन देख लेते हैं। कह रहा है कि यदि प्लस का अर्थ माइनस है, चलिए ठीक है, गुना का अर्थ प्लस है वो भी ठीक है, माइनस का अर्थ गुना है एवं प्लस का अर्थ भाग है, तो इतना का मान बताए। देखिए इसमें कुछ नहीं करना है, जो यहाँ पर प्लस डिवीजन के जगह वो माइनस कर रहा है तो जहाँ डिवीजन का साइन है वहाँ माइनस देंगे, जब उसके गुना का अर्थ प्लस है तो जहाँ गुना है वहाँ प्लस दे देंगे, फिर गुना का कह रहा है कि माइनस का अर्थ गुना है तो माइनस जहाँ पर वहाँ गुना दे देंगे, और प्लस का अर्थ डिवीजन है जहाँ प्लस है वहाँ डिवीजन दे देगा। जो सिंपली है आपको बोडमस के मतलब द्वारा जो आप सोल्व करते हैं बोडमस फार्मूला पर, उसके आप सोल्व करेंगे तो आपको ये सिंपली सोल्व हो जाएगा, कोई बहुत बड़ी बातें नहीं है। इसमें जो आप सोल्व करेंगे तो आपको forty seven answer C option आ जाएगा। चलिए नेक्स्ट देख लेते हैं। कह रहा है कि पारी, पारिस्थितिकी तंत्र इकोसिस्टम की संरचना को किसने परिभाषित किया? जो पारिस्थितिकी तंत्र है, कह रहा है कि उसको इकोसिस्टम की संरचना को किसने परिभाषित किया था? तो पारिस्थितिकी तंत्र को जो परिभाषित करने वाले व्यक्ति थे वो थे आर्थर ट्रांसले। कौन थे? आर्थर ट्रांसले थे। चलिए नेक्स्ट याद रखिएगा। चलिए seventy sixty eight number question देख लेते हैं। सिक्सटी एट का रहा है कि यहाँ पर कुछ कथन है और कुछ कुछ निष्कर्ष दिए गए उस पर आधारित प्रश्नों के आपको उत्तर देने हैं। देखिए कह रहा है कि नीचे कथन और उसके बाद कुछ निष्कर्ष दिए गए हैं। चलिए ठीक है, वो आपको दिए गए कथनों को सही मानकर चलना है, चाहे वे सामान्य ज्ञान तथ्यों से भिन्न प्रतीत होते हैं। चलिए ठीक है, कथन ए कह रहा है कि युवा बहुत महत्वाकांक्षी हैं, युवा के बारे में कह रहा है महत्वाकांक्षी है, बहुत सारे बुरे लोग युवा पीढ़ी को बिगाड़ रहे हैं, ये भी चलिए। निष्कर्ष कह रहा है कि युवाओं को नहीं पता कि किस पर विश्वास किया जाए। देखिए जो कथन है उससे ये बातें स्पष्ट नहीं हो रही कि इसमें ऐसी बातें कहीं नहीं बोली गई है, तो इसका मतलब है कि ये निष्कर्ष भी गलत होगा। चलिए सेकंड देख लेते हैं। कह रहा है कि कुछ युवा बुरे प्रभाव की वजह से अपने लक्ष्य से भटक रहे हैं, कुछ युवा बुरे प्रभाव की वजह से अपने लक्ष्य से भटक रहे हैं। तो देखिए इसमें जो आप देखेंगे तो यहाँ पर सेकंड जब निष्कर्ष देखिए, सेकंड कथन देखिए, कह रहा है कि बहुत सारे युवा लोग, बहुत सारे बुरे लोग युवा पीढ़ी को बिगाड़ रहे हैं। और जब देखिए निष्कर्ष सेकंड देखेंगे, कुछ युवा बुरे प्रभाव की वजह से अपने लक्ष्य से भटक रहे हैं, तो ये आपको सही लगेगा। तो क्या हो जाएगा, निष्कर्ष दो सही है, तो देखिए निष्कर्ष केवल और निष्कर्ष दो का अनुसरण करता है, तो आपका बी ऑप्शन क्या हो जाएगा, सही हो जाएगा। सिक्सटी एट का बी ऑप्शन सही हो जाएगा। चलिए सिक्सटी नाइन देख लेते हैं। कह रहा है कि निम्न में से एकदम भिन्न को चुने। देखिए यहाँ पर पंद्रह बटा बीस है, अड़तालीस बटा साठ है, इक्कीस बटा अट्ठाईस है, पचहत्तर बटा एक सौ। इसमें कह रहा है कि एकदम भिन्न को चुने, तो इसमें इसको बनाने का बहुत सारा तरीका है। देखिए पंद्रह बटा बीस को सबसे पहले आप डिवाइड कर लीजिए, पंद्रह बटा बीस को आप डिवाइड करेंगे तो पॉइंट सेवन फाइव होगा। जब फोर्टी एट बाई सिक्सटी को डिवाइड करेंगे तो आपको पॉइंट एट जीरो आ जाएगा। जब इक्कीस बटा अट्ठाईस को डिवाइड करेंगे तो पॉइंट सेवन फाइव आ जाएगा। और जब आप पचहत्तर बटा एक सौ को डिवाइड करेंगे तो आपको पॉइंट सेवन फाइव आ जाएगा। देखिए सब में सेम आ रहा है, है कि नहीं, ये अलग है तो इसी का मतलब है फोर्टी एट बाई सिक्सटी अलग होगा। देखिए दूसरा बातें हैं, देखिए पंद्रह बटा बीस विषम बटा सम है, यहाँ पर देखिए अड़तालीस बटा साठ सम बटा सम है, यहाँ देखिए विषम बटा सम है, यहाँ विषम बटा सम है। तो इस तरह से भी आप इसको क्या कर सकते थे, डिवा मतलब पता कर सकते थे। चलिए नेक्स्ट देख लेते हैं, सेवेंटी नंबर क्वेश्चन कह रहा है कि, कि एक मशीन, सेवेंटी नंबर क्वेश्चन है कि एक मशीन के निर्माण के मूल्य को सामग्री, श्रम और अतिरिक्त खर्च में के बीच में बांटा गया। ठीक है, किस किस में, सामग्री है, श्रम है और अतिरिक्त खर्च के बीच में बांटा गया। इसका अनुपात जो है पाँच अनुपात तीन अनुपात एक है। यदि आवंटित किया गया अतिरिक्त खर्च इतना रुपया है तो मशीनरी के मूल्य का पता लगाएँ, मतलब मूल्य का पता लगाने के लिए करा है। एकदम देखिए सिंपल सा है, इसमें कुछ है नहीं।
अनुपातिक में जो दिया हुआ सबका योग निकालेंगे, पाँच तीन आठ एक नौ कितना हो जाएगा, ये नौ हो जाएगा, है कि नहीं। अब मशीनरी का मूल्य कितना है, इतना मूल्य है, है कि नहीं। तो मशीनरी का मूल्य इतना है अनुपातिक, जब इसको मशीनरी ये जो कह रहा है कि अतिरिक्त खर्च, देखिए अतिरिक्त खर्च इतना है, देखिए यहाँ पर जब देखेंगे तो अतिरिक्त खर्च का वैल्यू कितना है, एक है, है कि नहीं। अतिरिक्त खर्च का वैल्यू अनुपात में एक है, तो मशीनरी के मूल्य का पता लगाएँ। मशीनरी का मूल्य, मशीन जो बनाने में मूल्य होगा वो टोटल मूल्य होगा, मतलब जो सामग्री लगेगा, जो श्रम लगेगा और अतिरिक्त खर्चों को सब मिला करके मशीन बनेगा। तो मशीन का मूल्य क्या होगा, इस तीनों को मिलाने से जो खर्च होगा वही मशीन का मूल्य होगा। तो यहाँ पर और अतिरिक्त खर्च एक है अनुपात में, अतिरिक्त खर्च का वैल्यू इतना है, तो हम क्या करेंगे, एक का वैल्यू दिया हुआ, एक का वैल्यू दिया हुआ इतना, तो हमको नौ का वैल्यू चाहिए, तो क्या करेंगे, इसमें नौ से मल्टीप्लाई कर देंगे। तो नौ से जब मल्टीप्लाई करेंगे तो उसका मशीनरी का वैल्यू आ जाएगा। तो जब इसको नौ से मल्टीप्लाई करेंगे तो आपका जो है ये बी ऑप्शन सही हो जाएगा, मतलब तेरह लाख पैंतालीस हज़ार पाँच सौ रुपया आपका आ जाएगा। चलिए सेवेंटी वन नंबर क्वेश्चन है, दुनिया में बोली जाने वाली दूसरी सबसे बड़ी भाषा, देखिए यहाँ दुनिया में बोली जाने वाली दूसरी सबसे बड़ी भाषा स्पेनिश है। देखिए दुनिया में दूस, मतलब पहली कौन सी भाषा है, तो चाइनीज है। आप लोग को लगता होगा अंग्रेजी होगा, लेकिन अंग्रेजी नहीं है, क्योंकि देखिए ये दिमाग में ये है कि अंग्रेज जो है दुनिया में लगभग सभी राज्य पे, जैसे एशिया हो या अफ्रीका हो या अमेरिका हो, हर जगह राज किया था, इसीलिए आप लोग यहाँ सब सोचते हैं कि अंग्रेजी दुनिया में सबसे बड़ी भाषा होगी बोली जाने वाली, लेकिन अंग्रेजी नहीं है। आप गलतफहमी में आप जो है अंग्रेजी जो है दुनिया में अधिक क्षेत्रों मान के चलिए, जैसे दुनिया इतना बड़ा है तो अधिक क्षेत्रों में, मतलब आधा से ज़्यादा क्षेत्रों में अंग्रेजी बोला जाता है, लेकिन अधिक लोगों की बात करेंगे तो वो चाइनीज हो जाता है, चाइनीज भाषा, और दूसरी भाषा जो वो स्पेनिश हो जाएगी, दूसरी सबसे अधिक लोगों के द्वारा बोली जाने वाली भाषा। चलिए सेवेंटी टू नंबर क्वेश्चन देख लेते हैं। कह रहा है कि पाँच किलो चीनी जिसका मूल्य पचहत्तर रुपया है तथा दस किलो एक अन्य किस्म की चीनी जिसका मूल्य एक सौ अस्सी रुपया है, उसको आपस में मिश्रित किया जाता है और तीन सौ रुपया में बेच दिया जाता है। बिल्कुल पाँच किलो चीनी जिसका मूल्य पचहत्तर रुपया है, ठीक है, है कि नहीं, तो पचहत्तर रुपया पाँच किलो चीनी का मूल्य, उसके बाद दस किलो चीनी जिसका मूल्य एक सौ अस्सी रुपया है, दोनों को हम लोग क्या करेंगे, जोड़ देंगे। उनका आपस में मिश्रण किया जाता है, मिश्रण किया जाता है कि मतलब क्या है, मतलब दोनों को जोड़ देंगे तो उसका क्या हो जाएगा, क्रय मूल्य हो जाएगा, और बेचता है तो इतना में तीन सौ में बेच दिया जाता है, तो ये क्रय मूल्य हो जाएगा, जो बेचेगा वो विक्रय मूल्य हो जाएगा, तो विक्रय मूल्य कितना है, तीन सौ रुपया है। <clears throat> उसके बाद जब विक्रय मूल्य से क्रय मूल्य को घटा देंगे तो क्या हो जाएगा, लाभ हो जाएगा। इस दोनों को आप जोड़ेंगे तो ये जोड़ने के बाद आपको जो आ जाएगा ये दो सौ पचपन रुपया होगा। जब इसको आप इस दो सौ पचपन घटाएंगे तो पैंतालीस रुपया आपको क्या हो जाएगा, पैंतालीस रुपया आपको ये लाभ हो जाएगा। तो लाभ परसेंट हम लोग <clears throat> फाइंड करने के लिए क्या करते हैं, जितना लाभ होता है उसको मल्टीप्लाई कर देते हैं हंड्रेड से और बट्टा क्रय मूल्य, क्रय मूल्य कितना है? दो सौ पचपन रुपया। जब इसको आप सॉल्व करेंगे तो आपको सत्रह दशमलव सिक्स फोर सेवन, मतलब सत्रह दशमलव six four seven, seventeen point six four seven लगभग फाइव इसके सिक्स फोर सेवन सिक्स, नहीं नहीं ये नहीं, सिक्स फोर सेवन है ना, तो सिक्स फोर सेवन है तो सिक्स फोर फाइव हो जाएगा। सेवेंटी बी ऑप्शन आपका सही हो जाएगा। चलिए सेवेंटी थ्री नंबर क्वेश्चन देख लेते हैं। सेवेंटी थ्री कह रहा है कि ये जो दिया हुआ तालिका इसी पर सेवेंटी थ्री से सेवेंटी फाइव तक निम्नलिखित तालिका का अध्ययन कर नीचे दिए गए प्रश्नों को उत्तर दीजिए। तालिका विद्यार्थियों के द्वारा दर्शाई जाती है जिनके प्राप्तांक श्रेणियों में अंतर यहाँ लिखा गया, ठीक है। उसके बाद कह रहा है प्राप्तांक है माने जीरो से दस है, ग्यारह से बीस है, इस तरह से इक्यानवे से एक सौ है। उसके बाद विद्यार्थी संख्या है जैसे पाँच है, इस तरह से दिया हुआ। कह रहा है कि यदि उत्तीर्ण प्रतिशत इकतालीस हो तो कितने प्रतिशत विद्यार्थी अनुत्तीर्ण हुए हैं। देखिए यहाँ पर अनुत्तीर्ण पूछ रहा है, मतलब इकतालीस हो, आप देख सकते हैं इकतालीस से ऊपर इतना विद्यार्थी है, है कि नहीं। तो यहाँ सभी को जोड़ देंगे, ये जब ये जितना है ये सभी उत्तीर्ण हो जाएगा, और यहाँ जोड़ेंगे ये सभी अनुत्तीर्ण हो जाएगा, मतलब इकतालीस से कम ये अनुत्तीर्ण होगा। हमको क्या करना है, अनुत्तीर्ण का प्रतिशत ज्ञात करेंगे। जब इस सभी को जोड़ेंगे तो कितना हो जाएगा, ये जो जोड़ेंगे इसको पाँच नौ पाँच चौदह सोलह बाईस, तो इसको जब आप जोड़ेंगे नौ पाँच चौदह सोलह कितना हो जाएगा, चौदह छब्बीस दस तीस बीस पचास बावन हो जाएगा। कितना होगा, बावन हो जाएगा। जब तो देखिए यहाँ पर आपको कितना हो जाएगा, अनुत्तीर्ण विद्यार्थियों की संख्या आपको कितना हो गई, बावन तो हो गई, लेकिन आपको क्या फाइंड करना है, प्रतिशत फाइंड करना है। तो क्या करते हैं हम लोग, जो संख्या उसको गुना हंड्रेड करते हैं प्रतिशत में चेंज करने के लिए, और नीचे क्या करेंगे टोटल, टोटल कितना हो जाएगा एक सौ बीस स्टूडेंट है, तो इसको जब आप सोल्व करेंगे तो कितना हो जाएगा forty three point three three percent, मतलब forty three point three three percent जो है स्टूडेंट क्या किए हैं, अनुत्तीर्ण किए हैं। तो forty three point three three percent मतलब लगभग तैंतालीस परसेंट, पॉइंट में नहीं दिया हुआ तो लगभग तैंतालीस परसेंट, मतलब सी ऑप्शन आपका सही होगा। चलिए देख लेते हैं कितने प्रतिशत विद्यार्थी फोर्टी फोर सेवेंटी फोर कितने प्रतिशत विद्यार्थियों ने अस्सी प्रतिशत से ज़्यादा अंक प्राप्त किए हैं, अस्सी प्रतिशत से ज़्यादा। तो देखिए अस्सी प्रतिशत से ज़्यादा अंक प्राप्त करने वाले अस्सी से यही है, ये चार तीन सात है कि नहीं। तो इसको क्या करना है, प्रतिशत में चेंज करना है। तो क्या है सात बटा एक सौ बीस टोटल है गुने हंड्रेड से मल्टीप्लाई कर देंगे परसेंट में चेंज करने के लिए। जब इसको आप सोल्व करेंगे तो आपको फाइव पॉइंट एट थ्री हो जाएगा। देखिए यहाँ फाइव पॉइंट एट थ्री है तो एट है, फाइव पॉइंट एट है, तो आपका सेवेंटी फोर का बी ऑप्शन सही हो जाएगा। चलिए सेवेंटी फाइव नंबर देख लेते हैं। सेवेंटी फाइव कह रहा है कि उन विद्यार्थियों का प्रतिशत क्या है जिन्होंने इकतालीस से सत्तर प्रतिशत के बीच अंक प्राप्त किया था। चलिए यहाँ देख लीजिए इकतालीस से सत्तर प्रतिशत के बीच, तो देखिए इकतालीस से ये इतना विद्यार्थी है जो इकतालीस से सत्तर प्रतिशत के बीच अंक लाया है, तो इसका प्रतिशत ज्ञात करेंगे, इस तीनों को जोड़ेंगे। जब इस तीनों को जोड़ेंगे इकतालीस से सत्तर प्रतिशत, छब्बीस प्लस अठारह प्लस ग्यारह, तो आपका ये हो जाएगा छब्बीस प्लस अठारह सत्ताईस दस सैंतीस, चालीस दस पचपन, ये जो हो जाएगा आपको कितना हो जाएगा, फिफ्टी फाइव हो जाएगा। तो फिफ्टी फाइव को हमको क्या करना है, परसेंट में चेंज करना है। टोटल कितना है, एक सौ बीस है, गुने हंड्रेड करेंगे, जब इसको आप परसेंट में चेंज करेंगे तो forty five point eight three हो जाएगा, मतलब पैंतालीस दशमलव तिरासी, पैंतालीस दशमलव आठ तीन। तो चलिए सेवेंटी फाइव में देख लेते हैं, पैंतालीस दशमलव आठ, चलिए पैंतालीस दशमलव आठ दिया हुआ है, तो चलिए सेवेंटी फाइव का आपका बी ऑप्शन सही हो जाएगा। Next seventy six number question, देखिए यहाँ पर कुछ मिसप्रिंट है, लेकिन आप लोग टेंशन मत लीजिए, मैं इस, इसको सही सही पढ़ के सुना दूंगा, आप लोग ध्यान से सुनिए। नेक्स्ट करा है कि एक रहने वाले, एक रहने वाले रेसिडेंशियल फ्लैट की कीमत प्रत्येक वर्ष पंद्रह प्रतिशत वृद्धि हो जाती है। मतलब कोई फ्लैट है जिसका जो है कीमत जो है पर ईयर पंद्रह परसेंट की वृद्धि करता है। यदि वर्तमान मूल्य इतना रुपया है तो दो वर्ष के बाद उसकी कीमत कितनी हो जाएगी। देखिए यहाँ चक्रवृद्धि ब्याज की बात आ गई, क्योंकि प्रत्येक साल जो है पंद्रह परसेंट का रहा है कि बढ़ रहा है, है कि नहीं। तो दो वर्ष के बाद उसकी कीमत कितना हो जाएगा, था यहाँ पर आपको क्या करना है, मतलब मिश्र धन निकालना है दो साल के बाद। एकदम आपको फॉर्मूला पता होगा, P into one plus R by hundred और का पावर टी होता है फार्मूला। तो देखिए यहाँ पर पी क्या हो जाता है, जो मूल्य है ये एक हज़ार दस हज़ार लाख दस लाख साठ लाख हो जाएगा। उसके बाद जो है रेट कितना हो जाएगा, रेट जो है पंद्रह परसेंट हो जाएगा। समय कितना है दो वर्ष, टी जो है दो वर्ष हो जाएगा। जब इसमें आप पुट करेंगे, इसको सोल्व करेंगे तो आपको एकदम निश्चित रूप से आपका आंसर आ जाएगा। सिंपली आप इतना सोल्व तो कर ही सकते हैं। तो ये जो है आपका डी मतलब सेवेंटी नाइन लाख पैंतीस हज़ार ये जो है इतना आ जाएगा। चलिए नेक्स्ट देख लेते हैं सेवेंटी सेवन। नेक्स्ट कह रहा है कि विकास का सिद्धांत किसके द्वारा प्रस्तावित किया गया था। तो विकास का सिद्धांत आपको पता होगा, ये जो सेवेंथ क्लास में बहुत ही अच्छी तरीके से, बहुत ही मतलब इतना सुंदर तरीके से बताया गया है विकास के सिद्धांत के बारे में चार्ल्स डार्विन के द्वारा। एकदम मतलब वो आप पढ़िए, इंटर का पढ़िए तो उससे ज़्यादा सेवन में आनंद आएगा, क्योंकि वो बहुत अच्छी तरीके से बताया गया, बच्चों की तरह से बताया गया। चलिए सेवेंटी एट नंबर देख लेते हैं। कह रहा है लाइट पेन क्या है। देखिए लाइट पेन जो एक इनपुट डिवाइस है, क्या है, लाइट पेन एक इनपुट डिवाइस है। जैसे कीबोर्ड होता है, वेब कैमरा होता है, ये सभी इनपुट डिवाइस है उसी तरह से। और जैसे आउटपुट डिवाइस क्या होता है, मॉनिटर होता है, स्पीकर क्या करता है, साउंड को आउटपुट करता है, प्रिंटर होता है, क्या करता है, हम लोग इसे कुछ प्रिंट करते हैं। तो चलिए सेवेंटी नाइन नंबर क्वेश्चन देख लेते हैं। सेवेंटी नाइन नंबर क्वेश्चन कह रहा है कि यदि किसी कूट भाषा में, सेवेंटी नाइन नंबर क्वेश्चन है, किसी कूट भाषा में स्कूल को F P U double B Y लिखा जाता हो तो कॉलेज को किस लिखा लिखा जाएगा। देखिए स्कूल जब आप लिखेंगे S C H double O L, school को क्या कह रहा है, F P U B B Y लिखा जाता है। जब इसको आप देखेंगे तो क्या है, देखिए इसमें जो है तेरह जोड़ेंगे, इसमें जब तेरह जोड़ेंगे तो ये हो जाएगा, जब थर्टीन जोड़ेंगे तो ये होगा। सब में क्या किया है, तेरह तेरह जोड़ा हुआ, मतलब थर्टीन ऐड है। क्या है, थर्टीन ऐड है। उसी तरह से आप इसमें भी क्या करेंगे, कॉलेज में भी देखिए जैसे ये क्या है इसका बीच का अक्षर क्या है, बीच का अक्षर पूछ रहा है, इसमें सभी में क्या कीजिए आप थर्टीन ऐड कीजिए, जो नया आएगा वो लिखिए, उसके बाद जो आपको बीच में छाटेंगे तो आपको क्या हो जाएगा, वाई आ जाएगा। बीच में क्या हो जाएगा, वाई आ जाएगा, आपका डी ऑप्शन सही हो जाएगा। आपको समझ में आ गया होगा मैं क्या बोल रहा हूँ, इतना आप कर ही सकते हैं। चलिए नेक्स्ट देख लेते हैं, क्योंकि यहाँ देखिए रिवीजन है, मैं आपको रीजनिंग या मैथ पढ़ा नहीं रहा हूँ कि आपको हर एक चीज़ बताऊँ, यहाँ आपको रिवीजन करवा रहा हूँ। तो आपको जो है रिवीजन है, प्रीवियस ईयर का क्वेश्चन है, तो यहाँ आने का मतलब है कि आपका मैथ कंप्लीट है, आपका रीजनिंग कंप्लीट है, आप उसमें दक्ष हो चुके हैं, क्वेश्चन बना सकते हैं। अगर दक्ष नहीं है या कुछ भी समस्या है तो आप मुझे बता सकते हैं, मैं वो भी आपके लिए रीजनिंग का भी क्लास लाऊं लेके आऊँगा। चलिए एट्टी नंबर क्वेश्चन देख लेते हैं। करें भारत के वर्तमान मुख्य न्यायाधीश कौन है? तो अभी तो वर्तमान मुख्य न्यायाधीश बदल गए हैं, लेकिन उस समय के कौन थे? उस समय के जो है आपको टी एस ठाकुर थे। तो अभी वर्तमान में कौन है मुझे आप लोग कमेंट करके बताइए, वर्तमान में भारत के मुख्य न्यायाधीश कौन है। चलिए एट्टी वन नंबर क्वेश्चन देख लेते हैं। देखिए मुख्य न्यायाधीश के बारे में पूछा जा रहा है तो आप मुख्य न्यायाधीश को भी अच्छे तरह से देख लीजिए। कहना है कि रियाल, रियाल जो किस देश की मुद्रा है, एकदम सिंपल सा क्वेश्चन है। रियाल जो है ब्राजील की मुद्रा, किसकी? ब्राजील की मुद्रा। आपका सी ऑप्शन सही है। चलिए क्यूबा की मुद्रा आपको पता है, क्यूबा की मुद्रा जो है पीसो है और जाम्बिया की मुद्रा दलासी है। देखिए एकदम अजीब नाम है, जाम्बिया की मुद्रा दलासी और क्यूबा की मुद्रा पीसो, इसलिए मैं आपको बता दिया हूँ। यहाँ पर जो रियाल पूछा जा रहा है वो ब्राजील की मुद्रा है, याद रखिएगा, भूलिएगा नहीं। देखिए एट्टी टू नंबर क्वेश्चन का रहा है, एट्टी टू नंबर क्वेश्चन, सॉरी देखिए कुछ समस्या हो गई। देखिए एट्टी टू नंबर क्वेश्चन चलिए पढ़ लेते हैं। नीचे कुछ कथन और उसके कुछ निष्कर्ष दिए गए हैं, बिल्कुल सही बात है। आपको दिए गए कथनों को सही मानकर चलना है, चाहे वो सामान्य ज्ञान तथ्यों से भिन्न प्रतीत होते हों, कोई बात नहीं। कह रहा है कि ये दुनिया के किसी भी देश ने आत्मनिर्भरता हासिल नहीं किया है। दुनिया के किसी भी इसके बारे में कहा जा रहा है कि किसी भी देश ने आत्मनिर्भरता हासिल नहीं की। देखिए जब इस तरह का आप क्वेश्चन सोल्व करते हैं कथन और निष्कर्ष वाला, तो आप कितना भी इसमें दक्ष हो, आपको जो है गलती करवा ही लिया जाएगा, आपसे गलती हो ही जाएगा। इसलिए जो है क्वेश्चन जो आप कथन पढ़ते हैं उसको कम से कम दो से तीन बार पढ़िए, एकदम कथन को अच्छी तरीके से समझिए, फिर निष्कर्ष को भी दो से तीन बार समझिए, उसके बाद दोनों में मिलाइए कि कहाँ सही, क्या सही है और क्या गलत है। देखिए कह रहा है कि दुनिया के किसी भी देश ने आत्मनिर्भरता हासिल नहीं की है, और बी कह रहा है कि मशीन मशीनीकरण बिल्कुल नाकाम रहा है। किसके बारे में? मशीनीकरण के बारे में कह रहा है कि बिल्कुल नाकाम रहा है। निष्कर्ष क्या है कि आत्मनिर्भर बनना असंभव है। देखिए जब आप इसको पढ़ेंगे तो इसमें जो है आत्मनिर्भर बनना असंभव है, ऐसी बातें नहीं कही गई। कह रहा है कि दुनिया के किसी भी देश ने आत्मनिर्भरता हासिल नहीं की, लेकिन इसका मतलब ये नहीं निष्कर्ष निकल रहा है कि मशीनीकरण बिल्कुल नाकाम है, अधि आत्मनिर्भर बनना असंभव है, ऐसी बातें नहीं कही गई है, इसलिए ये आप, आपका जो निष्कर्ष गलत है। कह रहा है कि बी मानवीय श्रम मशीनों की तुलना में अधिक उत्पादक है, मानवीय श्रम जो है मशीनों की तुलना में अधिक उत्पादक है। और देखिए यहाँ पर बी कथन में देख रहे हैं मशीनीकरण बिल्कुल नाकाम है। देखिए वहाँ कह रहा है कि मशीनीकरण बिल्कुल नाकाम है, लेकिन यहाँ पर ऐसी कोई बातें नहीं कही, मतलब दो निष्कर्ष भी आपका सेकंड भी क्या है, गलत है। तो इसका मतलब क्या है, 82 देखिए कोई भी अनुसरण नहीं, मतलब सी ऑप्शन आपका क्या हो जाएगा, सही हो जाएगा। चलिए 83 नंबर क्वेश्चन देख लेते हैं। 83 क्या कहा है, कह रहा है कि इतना डिवाइड बाय फाइव का यहाँ डिवीजन का साइन है, मतलब भाग का सिंबल है, इसको कह रहा है कि यहाँ पर देखिए ये इसको चलिए मैं बना ही देता हूँ। कह रहा है कि zero point zero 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 आठ दो पाँच है, इसको डिवाइड करना है ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो फाइव से, इसको डिवाइड करना है। डिवाइड करने के बाद इसका वैल्यू निकालना है। देखिए यहाँ पर दो डिजिट के बाद दशमलव यहाँ हटाएंगे, यहाँ पर जो है जब हटाएंगे तो दो यहाँ पर है एक दो तीन चार पाँच छः डिजिट के बाद दशमलव है, तो हम नीचे क्या करेंगे, एक पर चार जीरो लिखेंगे और इसको आप क्या करेंगे, डिवाइड करेंगे पाँच से, तो पाँच एक पाँच, पाँच छक्के तीस और पच्चीस पच्चीस एक सौ पैंसठ हो जाएगा, एक सौ पैंसठ, एक सौ पैंसठ बट्टा हो जाएगा एक पर चार जीरो हो जाएगा। कितना होगा, एक पर चार जीरो होगा, याद रखिएगा इसको। जब इसको आप क्या करेंगे चार अंक के बाद, तो यहाँ पर देखिए यहाँ पर जीरो वन सिक्स फाइव यहाँ पर जो है दशमलव होगा, पॉइंट होगा, तो ये आपका आंसर हो जाएगा। देखिए किसमें है वो zero point one six five, zero point one six, zero point zero one six five, ये ऑप्शन आपका क्या हो जाएगा, एट्टी थ्री का जो है ये ऑप्शन सही हो जाएगा। चलिए एट्टी फोर देख लेते हैं, कहना है कि इनमें से कौन सा रासायनिक परिवर्तन का एक उदाहरण यहाँ पर पूछा जा रहा है। रासायनिक परिवर्तन क्या है, रासायनिक परिवर्तन, रासायनिक परिवर्तन क्या होता है, जब किसी भी चीज़ में हम लोग कुछ परिवर्तित कर देते हैं, अगर वो रासायनिक परिवर्तन है तो फिर उसको मतलब उसमें नहीं ला सकते। जैसे दूध से हम लोग जब दही जमाते हैं फिर दही को दूध नहीं बना सकते, वो रासायनिक परिवर्तन होता है। जैसे देखिए कागज़ को हम लोग जला देंगे तो फिर जला जलाया हुआ पदार्थ से कागज़ नहीं बना सकते, वो रासायनिक परिवर्तन है। ये क्वेश्चन बिहार दरोगा में भी पूछा जा चुका है। उसके बाद देख लीजिए, जैसे पानी से अगर बर्फ़ बनाएंगे तो बर्फ़ जो है पानी फिर बनाया जा सकता है, तो वो फिजिकल चेंज है, लेकिन रासायनिक परिवर्तन केमिकल चेंज में मतलब रिवर्स में नहीं लाया जा सकता है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं 84 का जो है सी, निष्क्रियकरण, निष्क्रिय रासायनिक परिवर्तन का उदाहरण कौन है, निष्क्रिय न्यूट्रलाइजेशन, न्यूट्रलाइजेशन जो है निष्क्रियकरण रासायनिक परिवर्तन का एक उदाहरण है 84। चलिए 85 नंबर देख लेते हैं। 85 नंबर क्वेश्चन कह रहा है एट्टी फाइव क्या करें देखिए एट्टी फाइव निम्नलिखित जानकारी का अध्ययन करें, नीचे दिए गए प्रश्न को उत्तर दीजिए। चलिए ठीक है। सेवेंटी सत्तर व्यक्तियों के किसी पार्टी में बावन अंग्रेजी बोल सकते हैं, छब्बीस फ्रेंच बोल सकते हैं। कितना लोग हैं? सत्तर व्यक्ति हैं। ठीक है, सत्तर व्यक्ति हैं। उसमें कह रहा है कि बावन अंग्रेजी बोल सकते हैं, इसलिए यहाँ पर बावन लिखते हैं, अंग्रेजी को ई से डिनोट करते हैं इंग्लिश, और छब्बीस जो है फ्रेंच बोल सकते हैं, और ट्वेंटी सिक्स का रहा है फ्रेंच बोल सकते हैं, फ्रेंच को एफ से लिखते हैं। ठीक है, उसके बाद कह रहा है कि फ्रेंच बोल सकते हैं। एट्टी फाइव नंबर क्वेश्चन है कि कितने व्यक्ति सिर्फ फ्रेंच बोल सकते हैं, कितने व्यक्ति सिर्फ फ्रेंच बोल सकते हैं। चलिए एट्टी फाइव में तो आप यहाँ देख सकते हैं, देखिए बावन टोटल कितना है, टोटल जो है सेवेंटी व्यक्ति है, उसमें बावन इंग्लिश बोलता है और छब्बीस जो है फ्रेंच बोलता है। तो आपको क्या चाहिए, दोनों भाषा बोलने वालों की संख्या आप निकालेंगे तो कितना हो जाएगा, दोनों को जोड़ करके माइनस कर देंगे सेवेंटी से, तो आपको कितना हो जाएगा, एट आ जाएगा। तो एट आदमी ऐसे हैं जो दोनों भाषा बोल सकते हैं। कितने व्यक्ति फ्रेंच बोल सकते हैं। Next eighty five number question है। देखिए एट जो है दोनों भाषा बोलने वालों की संख्या हो जाएगी। आपको पूछता है कितने व्यक्ति सिर्फ फ्रेंच बोलते हैं, देखिए टोटल बोल रहा है छब्बीस व्यक्ति फ्रेंच बोल रहा है, आपको पूछ रहा है कि सिर्फ फ्रेंच बोलते हैं, तो और जो आठ दोनों भाषा बोलते हैं तो छब्बीस में से हम क्या करेंगे, ट्वेंटी सिक्स में से एट जो है घटा लेंगे, तो जो बच जाएगा अठारह, वो जो है छब्बीस में से जब आठ घटाएंगे तो आठ छः चौदह अठारह, ये सी ऑप्शन आपका क्या हो जाएगा, अठारह व्यक्ति, मतलब एटी फाइव का सी ऑप्शन सही हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट देख लेते हैं eighty six number question. Eighty six का रहा है कि सिर्फ अंग्रेजी बोलने वाले व्यक्ति, तो आप अंग्रेजी कितना बोल रहा है, बावन बोल रहा है, बावन अंग्रेजी बोलता है कि नहीं, आपको चाहिए क्या, और आठ दोनों भाषा बोलता है, तो बावन में से आठ हम लोग क्या करेंगे, घटा लेंगे, तो जो आ जाएगा आपको फोर्टी फोर, फोर्टी फोर क्या हो जाएगा, एट्टी सिक्स का ए ऑप्शन आपका सही हो जाएगा। एट्टी सिक्स का ए ऑप्शन मतलब चौवालीस व्यक्ति, और करो दोनों भाषा बोलने वालों की संख्या, आप तो दोनों भाषा बोलने वालों की संख्या आठ निकाल ही चुके हैं, तो एट्टी सिक्स का ए ऑप्शन सही हो जाएगा। चलिए एट्टी एट देख लेते हैं, eighty seven, eighty eight, eighty eight का रहा है कि समलंब ट्रैपीजियम एक चतुर्भुज है जिसकी क्या होता है, समलंब के बारे में पूछा जा रहा है। देखिए एक समलंब क्या होता है, इस तरह की एक चतुर्भुज होता है, मतलब जिसका ये सिर्फ एक जोड़ा भुजा क्या होता है समांतर होता है, और ये भुजा में समांतर नहीं होता, मतलब आ, कोई रिलेशन नहीं होता इसमें। देखिए यहाँ पर कह रहा है समलंब चतुर्भुज के बाद जिसकी सभी भुजाएं समान होती है, गलत है। विपरीत भुजाएं समान होती है, ये भी नहीं है। समांतर विपरीत भुजाएं जोड़े होते हैं, समांतर विपरीत भुजाओं के सिर्फ एक जोड़े होते हैं। ये आपका 88 का डी ऑप्शन आपका सही हो जाएगा, 88 का डी ऑप्शन। चलिए 89 देख लेते हैं, ए का एल से क्या संबंध है, वो 88, 89 से 91 तक जो है इसी पर बनाना है।
निम्नलिखित जानकारियों का अध्ययन कर नीचे दिए गए प्रश्नों को देखिए। पी ए का पिता है, पी जो है, पी के बारे में पूछा जा रहा है। देखिए पी है ए का पिता, किसका पिता है? ए का पिता है। देखिए ए है यहाँ पर तो पी ए का पिता पिता है तो ये क्या हो जाएगा? पुरुष होगा। इसको हम लोग क्या कर सक, करते हैं, इस चतुर्भुज से घेरते हैं। पी ए का पिता है, जिसका बेटा एस है, जिसका जिसका लगा रहा था तो जस्ट पीछे वाले, मतलब ए का बेटा क्या हो जाएगा? ए एस हो जाएगा। तो इसका बेटा हम लोग क्या करेंगे? एस ले लेंगे, तो एस पुरुष हो जाएगा, बेटा है तो ठीक। उसके बारे में एल के की माँ है, क्या है? एल के की माँ है। एल जो है किसकी माँ है? के की माँ है। एल एल के की माँ है, तो माँ कौन है? एल जो है के की माँ है, तो एल माँ है किसकी है? के की माँ है, तो के क्या हो जाएगा? माइनस हो जाएगा, माँ है, ठीक। जो एस की बहन है, जो एस की बहन है, जो किसके बारे में, जो जस्ट पीछे मतलब के के बारे में, मतलब एस और के क्या है? बहन है। देखिए इस तरह से अब आपको यहाँ पर आप देखेंगे उसके बारे में पूछा ए का ए का एल से क्या संबंध है। देखिए यहाँ ए है और यहाँ एल है, तो ये क्या हो जाएगा? दोनों पति पत्नी हो जाएगा। Eighty nine eighty nine number question आप देखेंगे तो क्या है? आर एक्स स्पष्ट है, ए जो है एल का पति हो जाएगा, क्या हो जाएगा? एल का पति हो जाएगा, तो ये आपका बी ऑप्शन सही हो जाएगा। चलिए नाइन नाइन्टी देख लेते हैं, ए का एल से क्या संबंध है, ए का के से क्या संबंध है। नाइन्टी में ए का के से संबंध पूछ रहा है। देखिए ए यहाँ है और के यहाँ है, ए का के से संबंध, अगर ये पति पत्नी है, ये पुत्री है, तो ये भी ये पुत्र है, ये तो क्या हो जाएगा? पुत्री हो जाएगी, मतलब बेटी हो जाएगी। तो एट्टी नाइन नाइन्टी ए कौन हो जाएगा? ए पिता होगा, ये पुत्री है तो ये क्या हो जाएगा? ए पिता हो जाएगा। ए का के से संबंध, देखिए ए का पूछ रहा है संबंध, तो ए कौन होगा? ए का के से संबंध, तो एक पिता हो जाएगा। और नाइन्टी वन कह रहा है कि पी का एल से क्या संबंध है, तो यहाँ पी है और यहाँ एल है, तो पी क्या हो जाएगा? पी जो है ससुर हो जाएगा, क्योंकि ये इसका पिता है तो पी ससुर हो जाएगा एल का। तो नाइन्टी वन आपका जो है ससुर, मतलब नाइन्टी वन का सी ऑप्शन आपका सही हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट देख लेते हैं नाइन्टी टू कह रहा है cosec theta into tan theta divided by cot theta, cos theta का वैल्यू कितना हो जाएगा। देखिए कॉसेक थीटा क्या होता है, कॉसेक थीटा है, है कि नहीं, तो यहाँ को कुछ नहीं करना है, कॉसेक थीटा हम यहाँ लिखते हैं cosec theta, cosec cosec theta sine theta को हम साइन टेन थीटा को साइन बाय कॉस लिख सकते हैं, कॉस थीटा हो जाएगा, और यहाँ पर वन बाय कॉस थीटा हो जाएगा, है कि नहीं, कॉस थीटा हो जाएगा। देखिए साइन और कॉस कट जाएगा, साइन कॉसेक कट जाएगा, यहाँ पर क्या हो जाएगा one by cosec square theta हो जाएगा, और one by cosec square theta क्या हो जाएगा, सेक स्क्वायर थीटा हो जाएगा। One by cos square theta ही आपका आंसर है, मतलब 92 का सी ऑप्शन आपका सही हो जाएगा। चलिए 93 देख लेते हैं। 93 कह रहा है कि पंद्रह आदमी एक कार्य को दस दिन में कर सकता है। क्या कर सकता है? पंद्रह आदमी किसी कार्य को दस दिन में कर सकता है। यदि कार्य समाप्त करने के लिए दस और आदमी लगा दिए जाते हैं तो कार्य समाप्त करने में कितने समय लगेगा? पंद्रह आदमी ही कह रहा है कि एक कार्य को दस दिन में कर सकता है, मतलब पंद्रह आदमी एक काम को दस दिन में पूरा कर सकता है। बिल्कुल सही बात है। अब क्या कर रहा है कि दस आदमी और शामिल कर दिए, मतलब पंद्रह तो पहले था ही है, दस और शामिल करेंगे तो कितना हो जाएगा? पच्चीस आदमी। कह रहा है अब कितना दिन में उस काम को वो कंप्लीट कर लेगा। तो चलिए हम क्या करेंगे, उसको आ, मतलब किसी चीज़ से डिनोट कर लेते हैं, एक्स से डिनोट कर लेते हैं, है कि नहीं? तो अब क्या करेंगे, इसको एक्स का वैल्यू हमको चाहिए तो कितना हो जाएगा, ten into fifteen by twenty five. जब इसको आप सोल्व करेंगे तो कितना हो जाएगा, पाँच या पंद्रह, पच्चीस पच्चीस, पाँच दूनी दस, मतलब सिक्स डेज। छः दिन में वो काम क्या हो जाएगा, छः दिन में ही खत्म हो जाएगा, मतलब नाइन्टी थ्री का डी ऑप्शन आपका सही हो जाएगा। चलिए नाइन्टी फोर नंबर क्वेश्चन देख लेते हैं। नाइन्टी फोर नंबर क्वेश्चन रहा है कि दादा साहेब फाल्के पुरस्कार से सम्मानित होने वाले प्रथम व्यक्ति कौन थे? तो दादा साहेब फाल्के पुरस्कार से सम्मानित होने वाले प्रथम व्यक्ति वो देविका रानी जी थी। देविका रानी को है प्रथम बार, माने सबसे प्रथम प्रथम जो है देविका रानी को दादा साहेब फाल्के पुरस्कार पूछा गया। देखिए आपको ये पूछा जा सकता है क्वेश्चन में दादा साहेब फाल्के पुरस्कार आप जा करके अभी तक जितना को मिला है दो चार बार देख लीजिए, क्योंकि ये देखिए चार ऑप्शन में दे देगा, इसमें से किसको नहीं मिला। मैंने देविका रानी दे देगा, दिलीप कुमार दे देगा, राजकुमार दे देगा, देवानंद दे देगा, कोई चार ऑप्शन दे देगा, आपको पूछेगा इसमें से किसको नहीं मिला है, तो आप उसको चार्ट देखना पड़ेगा। अगर आपके पास चार्ट अवेलेबल है तो आप उसे देख लें, नहीं अवेलेबल है तो कमेंट करें, मैं वो तो मैं मैं तो यहाँ बैठा हूँ आप लोगों के लिए। चलिए नेक्स्ट देख लेते हैं। इसके बारे में आप दादा साहेब फाल्के पुरस्कार के बारे में आप एक बात और जान लीजिए। देविका रानी को कब मिला था? तो उन्नीस सौ उनहत्तर ईस्वी में। कब मिला था? उन्नीस सौ उनहत्तर ईस्वी में मिला था, याद रखिएगा, भूलिएगा नहीं, उन्नीस सौ उनहत्तर में यह पुरस्कार मिला था, ठीक। और देविका ये जो है दादा साहेब फाल्के पुरस्कार जो फिल्म क्षेत्रों में अच्छा योगदान देते हैं, विशेष योगदान देते हैं, उनको ये पुरस्कार दिया जाता है। चलिए 96 नंबर क्वेश्चन देख लेते हैं। Ninety six, sorry ninety five, ninety five कह रहा है कि किस अभ्यारण्य को पूर्व में भरतपुर पक्षी अभ्यारण्य के रूप में जाना जाता था? देखिए बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है, इसको आप लोग आ, मतलब पक्षी अभ्यारण्य से ये क्वेश्चन है तो आप क्या करेंगे, पक्षी अभ्यारण्य भी आप एक बार जाके देख लेंगे, क्योंकि ज़रूरी नहीं है यही क्वेश्चन आपको भरतपुर पक्षी अभ्यारण्य ही पूछा, आपको कोई भी पक्षी अभ्यारण्य पूछा जा सकता है। तो एक बार आप उस लिस्ट को जाके आपके पास जो मटेरियल है उसको जाके आप ज़रूर देखेंगे। तो खैर इसका जो आंसर है आपको 95 का, मतलब केवला देव राष्ट्रीय उद्यान किस अभ्यारण्य को पूर्व में भरतपुर पक्षी अभ्यारण्य के रूप में जाना, जो केवला देव राष्ट्रीय उद्यान है उसको पहले जो है भरतपुर पक्षी अभ्यारण्य के रूप में जाना जाता था। 96 हो गया, चलिए 95 हो गया, 96 नंबर क्वेश्चन देख लेते हैं। 96 क्या कह रहा है कि पौधे का कौन सा हिस्सा पानी और खनिज के परिवहन में सक्षम करता है? परिवहन को मतलब पौधे में कौन सा ऐसा हिस्सा है जो पानी और खनिज के परिवहन के लिए वो क्या है, सक्षम करता है? तो 96 का जो जाइलम उत्तक क्या कर रहा है, 96 का जाइलम जो है, जाइलम उत्तक ऐसा होता है जो पौधे को पानी और खनिज के परिवहन में सक्षम बनाता है, याद रखिए। जाइलम को जो है, जाइलम पौधों को यांत्रिक दृढ़ता भी प्रदान करता है, भूलिएगा नहीं। 97 नंबर क्वेश्चन, इसको कह रहा है कि सरल सरल करने का मतलब इसको सोल्व करना है। क्या करना है, क्या है, ए का पावर माइनस टू है, तो ए का पावर जब माइनस टू होगा तो क्या हो जाएगा, वन बाय ए स्क्वायर हो जाएगा लिखेंगे। उसके बाद माइनस वन है और डिवाइडेड बाय, तो यहाँ पर क्या हो जाएगा, A square divided by A square है, तो ये ए स्क्वायर हो जाएगा, माइनस वन हो जाएगा। जब इसको आप सोल्व करें, इसके नीचे कुछ नहीं है तो वन हो जाएगा, ये ए स्क्वायर हो जाएगा, तो कितना हो जाएगा, वन माइनस वन माइनस ये स्क्वायर हो जाएगा। तो ये अगर आप फिर आप इसको सोल्व करेंगे, ओ सॉरी, यहाँ पर जो आप देख रहे हैं, यहाँ पर ये कुछ देखिए, यहाँ पर जो है ए स्क्वायर, ए का पावर माइनस टू है, तो ए का पावर माइनस टू मतलब one by A square minus one और डिवाइडेड मतलब इस टोटल को से डिवाइड करना है, तो टोटल कितना हो जाएगा, ए स्क्वायर माइनस वन हो जाएगा। One by A square minus one by A square minus one, इसको जब आप सोल्व करेंगे तो one minus A square by A square into A square minus ये वन इतना हो जाएगा, समझ रहे हैं आप क्या। फिर इसको आप ये जब कट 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 करेंगे तो आप क्या हो जाएगा, ऊपर minus A by A square हो जाएगा, है कि नहीं। तो ये आपका ऑप्शन सही हो जाएगा। देखिए यहाँ माइनस वन क्यों आ गया, देखिए यहाँ ए स्क्वायर माइनस वन है, वहाँ पर वन माइनस स्क्वायर जब यहाँ कॉमन लेंगे, ए माइनस कॉमन ले लेंगे तो ये ए स्क्वायर माइनस वन हो जाएगा, तो ये माइनस वन बच जाएगा, यहाँ पर ए स्क्वायर हो जाएगा। तो आपका जो है कौन सा ऑप्शन हो गया, सी ऑप्शन आपका सही, 97 का सी ऑप्शन सही है। चलिए 98 नंबर क्वेश्चन देख लेते हैं। 98 नंबर क्वेश्चन कह रहा है कि नीचे दिए गए प्रश्न उत्तर हेतु निम्नलिखित कथनों को पढ़ें। चलिए देख लेते हैं, कह रहे हैं कि सभी आम मीठे हैं। देखिए सभी आम मीठे हैं, यहाँ पर आम है और ये आम जो है कह रहे हैं कि सभी आम मीठे हैं, तो इसमें आम हो जाएगा और ये क्या हो जाएगा, ये मीठा हो जाएगा, ठीक, सभी आम मीठे हैं, ठीक। उसके बाद कह रहा है कुछ सेब मीठे हैं, तो कुछ सेब के बारे में मीठा हो रहा है, तो ये जो सेब है और ये सेब कुछ कह रहा है कि मीठा है, ठीक। उसके बाद कह रहा है जेनी एक मीठा फल है, जेनी एक मीठा फल है, तो जेनी क्या होगा, जेनी जो है यहाँ भी हो सकता है, यहाँ भी हो सकता है, यहाँ भी हो सकता है, कहीं भी जेनी हो सकता है, कि नहीं, क्योंकि वो तो मीठा है, तो मीठा के अंदर उसको रहना ही है। निम्नलिखित कौन सा अनुमान निश्चित रूप से किया जा सकता है, कौन सा अनुमान किया जा सकता है। देखिए इसी फिगर को आप ऐसे भी बना सकते हैं, जैसे कह रहा है कि मीठे हैं तो मीठे में आपको कहाँ आम लेना है, जेनी लेना है और कुछ सेब भी आपको इस तरह से लेना है कि नहीं।
तो अब देखिए यहाँ पर जब आप देखेंगे, फिगर आप बना लीजिए और मैं आपको यहाँ समझा दे रहा हूँ, जेनी एक सेब खा रही है। दे, देखिए इस ये तो बातें होगी नहीं। जेनी को नींबू पसंद नहीं है, जेनी एक नारंगी खा रही है, जेनी आम खा रही है <clears throat> जिसकी संभावना सबसे ज़्यादा है। मीठा फल खा रहे हैं। फोर में कह रहा है कि जेनी एक मीठा फल खा रही है, तो मीठा फल खा खाएगी तो क्या होगा, जेनी आम खा रही है, इसकी संभावना सबसे ज़्यादा है। बिल्कुल ये सही बातें हैं, क्योंकि नींबू जेनी एक सेब खा रही है, कुछ सेब मीठे हैं लेकिन सभी यहाँ मीठे हैं, सबसे ज़्यादा संभावना इसी का होगा, डी का। 98 का क्या हो जाएगा, डी ऑप्शन आपका सही हो जाएगा। 99 नंबर क्वेश्चन आप देख लीजिए, कह रहा है कि इनमें से विषम पद को चुनिए। यहाँ पर क्या करना है, विषम पद को चुनना है। 98 देखिए, जी एम टी है, यू टी सी है, ई डी टी है, बी एम आई है। देखिए रीजनिंग में जब आप पढ़े होंगे आपको पता होगा कि जी एम टी को मतलब तुरंत अगर हम संख्या में लिखें कि इसका जो है वैल्यू कितना होता है, जैसे जी सेवन होता है, एम थर्टीन होता है, टी ट्वेंटी होता है, तो आप इस तरह से जब लिखेंगे तो आपको यहाँ देखने को मिल जाएगा। तो इस नाइन्टी नाइन ये जो है नाइन्टी नाइन का आपका डी ऑप्शन क्या हो जाएगा, सही है। बी एम आई ये जो है ये मतलब विषम पद आपको प्राप्त हो जाएगा। बहुत ईजी है, आप एक बार लिख के देखिए। हंड्रेड का रहा है कि इनमें से कौन सा एक भारतीय गणितज्ञ थे, तो भारतीय गणितज्ञ थे भरत, नबाना, भास्कर। भास्कर जो है एक भारतीय गणितज्ञ थे। बहुत अच्छा क्वेश्चन है। देखिए आर्यभट्ट के बारे में पूछा जाता है, आप लोग जो आर्यभट्ट के बारे में सुने होंगे वो खगोल शास्त्री थे। बिहार बीपीएससी में ये पूछा जा चुका है चौंसठवीं में कि आर्यभट्ट कौन थे। आर्यभट्ट आपको एक गणितज्ञ बोलेंगे तो आप लोग को पता होगा आर्यभट्ट जो है जीरो की खोज की थी, इसलिए आप लोग गणितज्ञ में लगाएंगे, लेकिन आर्यभट्ट जो है एक खगोल शास्त्री भी थे, तो इस चीज़ को आप भूलिएगा नहीं। तो और यहाँ पर देख लीजिए भारतीय गणितज्ञ के बारे में पूछा जा रहा है तो भास्कर जो एक भारतीय गणितज्ञ थे। चलिए आपका इसमें जो हंड्रेड क्वेश्चन कंप्लीट होता है इस पार्ट में इतना ही रखते हैं। इसका नेक्स्ट ये जो आपका थर्ड मतलब तीसरा जो है थर्ड शिफ्ट का था, तीसरा जो है ये आपका मतलब प्रीवियस ईयर है आपका, चौथा जो है आज एक हो गया, कल आपका फोर्थ पार्ट अपलोड कर दिया जाएगा। चौथा प्रीवियस ईयर क्वेश्चन अपलोड किया जाएगा। अगर आपको एक दिन में एक ही चाहिए तो बहुत अच्छी बात है, अगर आपको एक दिन में दो चाहिए, मुझे तो लगता है एक भी आप लोग कर लेते हैं तो बहुत अच्छी बात है। अगर आपको दो चाहिए दो कर सकते हैं, तो आप मुझे कमेंट कीजिए, मैं आप लोग के लिए दो भी एक दिन में लेके आऊँगा। ठीक, चलिए इस वीडियो में इतना ही रखते हैं, तब तक के लिए धन्यवाद। आपका दिन शुभ हो। Thanks for watching.